हेलो गुड मॉर्निंग टू लफी, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं सभी अच्छे होंगे। तो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं नाइन चैप्टर को, जिस चैप्टर का नाम है राष्ट्रीय आंदोलन का संगठन। इसमें अठारह सत्तर से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच में जो भी घटनाएं हुई, उन सभी घटनाओं को एक एक करके समझेंगे लोग। और ये जो चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि थंबनेल में देखकर तो आपको समझ आ ही गया होगा कि किस तरह का क्वेश्चन इसमें से पूछता है। बहुत ज़बरदस्त चैप्टर है। शुरू करते हैं इस चैप्टर को बिना कुछ देरी करते हुए। तो नीचे आएंगे तो देखेंगे, सबसे पहली बात है कि यहाँ पर दिया राष्ट्रीय आंदोलन। राष्ट्रीय आंदोलन में होता है कि राष्ट्रीय में जो आंदोलन होता है, पूरे देश में जो आंदोलन होता है उसको राष्ट्रीय आंदोलन कहते हैं, ये सभी कोई जानता है, ठीक है। नीचे आएंगे तो पिछले अध्याय के दिया कुछ चर्चा बात की है कि 1857 की जो क्रांति हुई तो उस क्रांति में क्या हाल हुआ था अंग्रेजों का, सारी चीज़ों को हम लोग पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं। अगर आप नहीं देखे होंगे तो उसको देखते आइएगा, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी सात आठ चैप्टर अपलोड कर चुके हैं, ये नाइन चैप्टर है। तो सारे चैप्टर का मैं प्ले लिस्ट अलग बना दिया हूँ, आपको एट क्लास से history करके प्ले लिस्ट बना होगा, वहाँ से जाइएगा, सारा वीडियो मिल जाएगा, आप जाकर वहाँ से देख सकते हैं। नीचे आएंगे तो लिखा हुआ राष्ट्र का उदय। राष्ट्र का उदय जो होना क्यों हो रहा था राष्ट्रीय उदय, उसका कारण यहाँ पर नीचे बताएगा। यहाँ पर देखेंगे तो लिखा हुआ एक वर्ड लिखा है संप्रभु। संप्रभु मतलब सिंपली समझिए, यहाँ पर यहाँ पर उस, उसका यहाँ पर लिखा हुआ एग्जाम्पल में, उदाहरण में, बाहरी हस्तक्षेप के बिना स्वतंत्र रूप से कदम उठाने की क्षमता क्या कहलाएगा, संप्रभु। सिंपल समझिए कि हम किसी और पर डिपेंडेंसी हटा देंगे, मतलब हम दूसरे पर निर्भर नहीं है, हम आत्मनिर्भर हैं और अपने से खुद को स्वतंत्र रूप से अपनी कुछ भी क्रियाएं को कर सकते हैं, उसको कहा जाएगा संप्रभु। मतलब हम संपन्न है, हम खुद से कर लेंगे, आपकी जरूरत नहीं है। तो भारतीय लोग चाहते थे कि अंग्रेजों यहाँ से जाओ, हम अपना संप्रभु मतलब हम खुद को लोग अपने आप से संपन्न है लोग, हम अपने देश की खुद से चला सकते हैं लोग, ठीक है। तो धीरे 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 देश में अंग्रेजों के प्रति लोगों का और विद्रोह बढ़ने लगा और क्रोध बढ़ने लगा। इसका रीजन था, यहाँ पर रीजन आपको दिखेगा, यहाँ पर एक एक करके समझेंगे रीजन को। यहाँ पर क्या था, अठारह सत्तर और अस्सी के दशक में अंग्रेजों के खिलाफ लोगों का और ज़्यादा गुस्सा बढ़ते गया। कारण क्या हुआ कि एक, एक तो लागू कर दे ये अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में आर्म्स एक्ट। एक्चुअली में पहले लागू हुआ था ये वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट। क्या लागू हुआ? Vernacular press press act. अब ये क्या था वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट? वर्नाक्यूलर शब्द आप सुने होंगे, पिछले हमको लग रहा है कि छठा या सातवां अध्याय में पढ़ा रहा था, सिक्स या सेवन्थ चैप्टर जो था उसमें वर्नाक्यूलर के बारे में शब्द था। वर्नाक्यूलर मतलब होता है इस देश में, इस देश की भाषा जब अंग्रेज सीखते थे, यानी यहाँ के अपने भारत देश की लोकल भाषा को वो वर्नाक्यूलर बोलते थे, ठीक है। और वर्नाक्यूलर एक्ट क्या था, तो वर्नाक्यूलर एक्ट था यानी कि लोकल भाषा में आप अखबार नहीं छाप सकते हैं, यानी कि लोकल भाषा क्या, आप मराठी में नहीं छाप सकते, जो भी देश की लोकल भाषा है, तमिल में, मराठी में, तेलुगु में, हिंदी में, उर्दू में, फारसी में नहीं छाप सकते। किस भाषा में छापना भैया तो अखबार? अब अंग्रेज बोले कि भैया लोकल भाषा में आप अखबार नहीं छाप सकते, तो फिर किस में छापोगे? तो सिर्फ अंग्रेजी में छापना है, पहला शर्त। दूसरा क्या शर्त था, पेपर छापने से पहले, अखबार छापने से पहले हमसे इजाज़त लेनी पड़ेगी, यानी अंग्रेजों से इजाज़त लेनी पड़ेगी। दो तरह के ये कठोर नियम बना दिए गए थे, जिससे क्या हुआ, आप अंग्रेज के खिलाफ कुछ बोल नहीं सकते हैं, और दूसरी चीज़, कुछ छाप भी रहे हैं तो लोकल लोग, आम जनता जो कि अंग्रेजी नहीं जान पाती थी, वो पढ़ नहीं पाएंगे, समझ नहीं पाएंगे। इससे क्या हुआ कि अंग्रेज जो है ना पूरी तरह से मीडिया पर अपना कंट्रोल जमा लिया। इसी एक्ट को बोला गया वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट। आया कब? अठारह सौ अठहत्तर में आया। किसने लाया? तो याद रखिए किसने लाया, लिटन ने लाया। किसने लाया भैया? तो यहाँ पर लिटन, देखिए मैं पहले से इसको नोट डाउन कर लिया हूँ ताकि आपको चीज़ों को अधूरा ना बताया जाए। होता क्या है ना, अमूमन आप कहीं भी वीडियो देखते होंगे तो चीज़ों को लाइन बाय लाइन ऐसे बता दिया जाता है, लेकिन उसके उसमें अगर कुछ अलग हट के दिया जाए ना, वो चीज़ें आपको नहीं समझाया जाएगा। ये आप बेहतर तरीके से जानते हैं।
है ना। यहाँ पर समझिएगा तो बहुत सारी चीज़ें जो है उससे रिलेटेड चीज़ों को, है ना, उसको बेहतर तरीका से उसे रिलेट करके जो भी चीज़ें उसकी घटना है अगर यहाँ पर नहीं दिया हुआ है तो उसको यहाँ मेंशन करके बताने की कोशिश करता हूँ ताकि चीज़ें आप अधूरा ना जाने, ठीक है। तो यहाँ कह रहा है कि वर्नाक्यूलर प्रेस हो या आर्म्स एक्ट हो, ये दोनों एक्ट जो है ये लिटन लाया था, लॉर्ड लिटन। तो लॉर्ड फोर्ड लगाने की जरूरत नहीं होता है, है ना, लॉर्ड समझ रहे हैं, लॉर्ड तो हम लोग भगवान के लिए यूज करते हैं, है ना, तो ये सब अंग्रेज अपने आप को जानबूझ के कहने के लिए कहते थे, तो लॉर्ड फोर्ड यूज करना ही नहीं चाहिए, सिंपल नाम बोलिए। लिटन जो था वो क्या किया, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट, उसके बाद उसके बाद क्या लाया, आर्म्स एक्ट लाया। आर्म्स मतलब होता है हथियार, आर्म्स जानते होंगे हथियार वगैरह को बोला जाता है, बंदूक वगैरह को, ठीक है। तो आर्म्स एक्ट मतलब क्या हुआ, आज भी आर्म्स एक्ट लागू है। जैसे किसी भी भारतीय को अगर बंदूक रखना है, लाइसेंसी बंदूक रखना है, तो क्या करना पड़ेगा, पहले क्या था कि लाइसेंस फाइसेंस की जरूरत नहीं थी, अब है ना उसी समय ये अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में लिटन जो था ये आर्म्स एक्ट ला दिया, बोला कि किसी भी भारतीय को अगर बंदूक चाहिए या रखना होगा या हथियार अपने घर में रख रहा है तो वो अवैध रूप से घोषित कर दिया जाएगा तब तक जब तक वो अंग्रेजों से आके लाइसेंस ना ले ले, या किसी न्यू व्यक्ति को लेना है तो पहले हमसे लाइसेंस लीजिए तब आप बंदूक लीजिए, तब के तभी जाके आपको वो बंदूक या हथियार वगैरह जो आर्म्स है उसको वैध माना जाएगा, यानी कि वैलिड माना जाएगा, अन्यथा वो अनवैलिड यानी कि अवैध माना जाएगा, ठीक है, और उसके खिलाफ पे कार्रवाई होगी, पकड़ लिया जाएगा। सिंपली बात था, अंग्रेज चाहता था कि ना भारतीय के पास हथियार रहे और ना ही अखबार रहे, दोनों चीज़ से कलम और हथियार दोनों चीज़ छीन लिया भारतीय से, और ये इस वजह से क्या हुआ, भारतीयों में गुस्सा बड़ी भयानक फूटी, ठीक है। अब इसी बीच इसी बीच क्या होता है, अस्सी में अठारह सौ तिरासी ईस्वी में, एक्चुअली में अठारह सौ तिरासी ईस्वी में रिपन साहब आते हैं और इनको माना जाता है बहुत अच्छे थे, मतलब अंग्रेजों के हिसाब से, अंग्रेज तो अच्छा तो था ही नहीं सब, उसमें सभी अंग्रेजों में सबसे बेहतर यही थे रिपन जो थे। रिपन जब आते हैं तो याद कीजिए याद कीजिएगा, रिपन जब आते हैं ना तो या कि ये क्या किए, एक इल्बर्ट बिल लागू करते। अब इल्बर्ट बिल क्या था, इल्बर्ट बिल एक कानून ऐसा कानून था, ये अंग्रेजों के खिलाफ आया था। समझिए कि इस पहली बार कानून बन रहा था जो अंग्रेजों के खिलाफ बन रहा था, बाकी जितने भी कानून आ रहे थे वो तो भारतीय के लिए, भारतीयों पर जबरदस्ती थोपा जा रहा था। यहाँ ये कानून जो था ये अंग्रेजों के खिलाफ आया। कैसे खिलाफ आया, हो क्या रहा था कि पहले जो कोर्ट थे उस कोर्टों में जज जो रहते थे ना, वो सिर्फ जो जज रहते थे वो जितने भी जज थे वो सब मतलब यूरोप वाले थे, यानी अंग्रेजों का जज थे, अंग्रेजों के जज थे, और अंग्रेजों के जो जज थे वही सुनवाई करते थे अंग्रेजों का, ठीक है। यानी अंग्रेज कोई मुजरिम है उसकी सुनवाई कौन करेगा, अंग्रेज जज ही करेगा। और भारतीय जज जितने भी थे ना, वो जज जो थे भारतीय, वो लोग अंग्रेजों की सुनवाई नहीं करते थे, चाहे वो कितना बड़ा जज हो और चाहे वो कितना कितना भी बड़ा अपराधी हो, लेकिन भारतीय जज अंग्रेजों की सुनवाई नहीं कर सकते थे, ये नियम था। तो इल्बर्ट बिल नियम में क्या क्या कहा, कहा गया कि भाई साहब ऐसा कुछ नहीं है, जज मतलब जज होता है, ठीक है, वो चाहे भारतीय हो चाहे अंग्रेज का जज हो या कहीं का भी जज हो, और मुजरिम मतलब मुजरिम होता है, उसकी सुनवाई करने के लिए जज जो है उतनी काबिल है, चाहे किसी भी देश का हो या किसी भी जगह का हो, वो जज उस पद पर पहुंचा है तो उस काबिल है कि चाहे अंग्रेज हो या कोई भी व्यक्ति हो उसकी सुनवाई कर सकता है।
इस पे क्या किया, गोरे जो थे यानी अंग्रेज जो थे भड़क गए, बोले कि हमारा हम हमारा मतलब फैसला जो है ये करिया आदमी करेगा, मतलब भारतीय करेगा। भारतीय को काले और डॉग से डिनोट करते थे अंग्रेज, है ना, हीन भावना से देखते थे, ठीक है। तो ये लोग अंग्रेज जो था सब ना, अंग्रेजी में सब हड़ताल पर उतर गया सब कि ना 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 हम लोग करियक्का से तो सुनवाई करो भी नहीं करेंगे लोग, करियक्का जज के तो बात में नहीं मानेंगे लोग, ठीक है। पूरी तरह से हल्ला करने लगा सब, यानी अंग्रेज के खिलाफ में जो आया हुआ था कानून, एक्चुअली अंग्रेज के खिलाफ तो था नहीं, सही तरीके से लाया गया था कानून। तो सही तरीका तो अंग्रेज को पसंद आता नहीं था, उनको सिर्फ कानून वो चाहिए था जिसमें भारतीयों को टॉर्चर किया जाए। तो इल्बर्ट में तो याद रखिएगा बस इतना ही कि भारतीय जजों को भी ऑर्डर मिला था ताकि वो अंग्रेजों की सुनवाई कर सके। जैसे यहाँ देखेंगे लिखा हुआ है, भारतीय न्यायाधीश भी ब्रिटिश या यूरोपीय व्यक्तियों की मुकदमा चला सकते हैं। इस पर क्या किए कि हल्ला करना शुरू कर दिए कौन, गोरखा सब, और बाद में इस कानून को हटाना पड़ा। लाए कौन थे, तो रिपन साहब लाए थे, अठारह सौ तिरासी ईस्वी में लाए थे। इस बात को आप लोग याद रखिएगा। आगे आ जाइए, नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखेंगे लिखा हुआ है अठारह सौ पचासी ईस्वी में, अठारह सौ पचासी, लेकिन डेट के साथ यहाँ देखिएगा तो अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी। ये किस चीज़ की बात कर रही है, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हो रही है। तो यहाँ पर लिखा है बहत्तर प्रतिनिधियों ने बम्बई की सभा करके एक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के फैसले किए। थोड़ा सा इसमें जानेंगे हुआ क्या था कि जो इसका स्थापना करने वाला था उसका नाम था ए ओ ह्यूम। यहाँ देखेंगे लिखा हुआ है ए ओ ए ओ ह्यूम, ठीक है, या इसका नाम है पूरा ए ओ ह्यूम, एंटोनियो रेन्यू ह्यूम करके इसका नाम है, ठीक है ना। तो इस इस ए ओ ह्यूम जो थे ये थे अंग्रेजी, ठीक है, क्या थे, अंग्रेज थे, और ये दरोगा से रिटायर हुए थे। और इन्होंने क्या किया, एक दिमाग लगाया, दिमाग लगा के कि सोचा क्या कि भारतीय जितने भी नेता हैं ये इधर उधर भटक रहे हैं और इनकी मंशा क्या है कि नेता बनना, राज करना या है ना ये राजनीति में उतरना, तो इनके लिए एक राजनीतिक मंच दे दिया जाएगा ना तो उसी में खेलते रहेंगे और अंग्रेजों के विरोध करना छोड़ देंगे, ठीक है। अंग्रेज थोड़ा बहुत इसका सपोर्ट करते रहेगा इस राजनीतिक मंच का, तो वो मंच का, तो ये भी लोग अंग्रेजों के खिलाफ उतना नहीं बोलेंगे। इस भावना से, इस स्वार्थ की भावना से जो ए ओ ह्यूम था वो गया डलहौजी के पास, डलहौजी से बोला, है ना, डलहौजी उस समय था अंग्रेज, तो उससे जाके बोला कि एक इन लोग के लिए राजनीतिक पार्टी बनाने की इजाज़त दे दीजिए ताकि ये अपने ही राजनीतिक पार्टी में खेलते रहेंगे, झूलते रहेंगे और हम लोग इससे उलझेंगे नहीं, ठीक है। डलहौजी मान गया। डलहौजी मानने के बाद 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को, डेट याद रखिएगा 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को क्या किया गया, एक नई पार्टी की स्थापना की गई जिसका नाम रखा गया भारतीय राष्ट्रीय भारतीय कांग्रेस संघ रखा गया, ठीक है। संघ पार्टी एक्चुअली में शुरुआत में नाम था इसका, बाद में इसका नाम रखा गया था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, ठीक है। पहले संघ पार्टी इसका नाम रखा गया था। तो इसकी स्थापना की जा रही है, इसकी स्थापना की गई और कहा गया कि इसकी पहली जो मीटिंग है ये पूना में किया जाएगा। कहाँ किया जाएगा, याद रखिए क्वेश्चन पूछता है कि कांग्रेस की पहली बैठक कहाँ पर प्रस्तावित थी, तो प्रस्तावित थी पूना में। लेकिन पूना में क्या हो गया, पुणे में प्लेग फैल गया था। प्लेग नामक, जैसे कोरोना भी है ना, कोरोना मतलब हम लोग को बहुत ज़्यादा परेशान किया, हम लोग के लाइफ में देखी, देखने के लिए मिला। उसी तरह उस समय में प्लेग नामक बीमारी जो था काफ़ी ज़्यादा फेमस था और काफ़ी ज़्यादा खतरनाक बीमारी था, ठीक है। तो प्लेग फैलने के कारण पूना का कैंसिल कर दिया गया प्रोग्राम और उसके जगह पर बम्बई में गया गया।
बम्बई में एक स्कूल था, एक संस्कृत विश्वविद्यालय था, है ना, गोकुल दास तेजपाल संस्कृत विश्वविद्यालय, उस उस विद्यालय में मीटिंग बैठाई गई, ठीक है। तो इसीलिए कहा जाता है पहला कांग्रेस का मीटिंग जो हुआ था बम्बई में हुआ था, प्रस्तावित था पुणे में लेकिन हुआ बम्बई में। वहां पर गया तो बहत्तर लोगों ने, बहत्तर प्रतिनिधि ने भाग लिया, ठीक है। याद रखिएगा पहली बार में कितने लोग आए थे, बहत्तर प्रतिनिधि भाग आए थे। किनको उसमें अध्यक्ष बनाया गया था, याद रखिएगा डब्ल्यू सी बनर्जी को उसमें क्या बनाया गया, अध्यक्ष बनाया गया कांग्रेस के डब्ल्यू सी बनर्जी, ठीक है। तो डब्ल्यू सी बनर्जी को अध्यक्ष बनाया गया, ठीक है। मुंह बनाए हुए थे डब्ल्यू सी बनर्जी, तो बोला कि मुंह काहे बनाया है, आप ही को अध्यक्ष बना दिया जा रहा है। तो डब्ल्यू सी बनर्जी को क्या बना दिया गया, अध्यक्ष बना दिया गया। उसके बाद दूसरा अध्यक्ष बनाया गया दादा भाई नौरोजी को, क्या बनाया गया, तो अगले बार दादा भाई जो नौरोजी थे वो बोले कि हम तो बहुत दादा बन गए हैं आप लोग का, हम लोग को, हमको नहीं बनाया आप लोग अध्यक्ष। तो सेकेंड बार में दादाजी को बना दिया गया दादा भाई नौरोजी को। और यही जो है भारत के भारतीय राष्ट्रीय जो इसका नाम बदल के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कर दिया, ठीक है। उसके बाद जब दादा भाई बन गए तब उन्होंने कहा कि मियाँ भाई को किसी को बना दिया जाए। तब मियाँ भाई को बदरुद्दीन तैयब तैयब जी के बुदबुदा रहे थे कि हम मियाँ हैं, हमको कोई नहीं बना रहा है, तो बुदबुदा रहे थे, ये बुदबुदा रहे थे तो क्या कि बोल दिया गया कि मियाँ भाई को बना दिया, यानी तीसरा कांग्रेस अधिवेशन बदरुद्दीन तैयब जी को बुला दिया गया। अब कहा अब कौन बातचीत करेगा, तब कहा अंग्रेज को बना दिया जाए, किसी अंग्रेज को बना दिया, ईसाई धर्म को, ताकि ईसाई धर्म वाला भी हम लोग को सपोर्ट कर दे। तब जॉर्ज यूल जो था है ना, जॉर्ज यूल, उसको बना दिया गया। चौथी चौ, जो चौथा कांग्रेस अधिवेशन हुआ, पहली बार में डब्ल्यू सी बनर्जी को मुंह बनैले बैठल थे, मुंह बना के बैठे थे, तो क्या बना गया, बनर्जी को। दूसरी बार में दादा भाई को बोला गया कि दादाजी को बोला गया कि इनको अध्यक्ष किया जाए। तीसरी बार में मियाँ भाई को यानी बदरुद्दीन तैयब जी को। चौथी बार में चौथी कांग्रेस अध्यक्ष जो हुआ था उसमें जॉर्ज यूल को। ये चार चीज़ें याद रखिएगा लगातार पचास चौरा पचासी छियासी सतासी अट्ठासी, ये चारों जो है ये कौन कौन किया इसके बाद में याद रखिएगा, ठीक है। अब ये कहानी समझ आ गई कि कांग्रेस की अध्यक्षता कौन करता है, कैसे होता है, डेट कब इसकी स्थापना होती है, इस बात को भी याद रखिएगा। आगे आ जाइए, प्रचारक मतलब वो जन्म करते हैं जो प्रचार करने वाला व्यक्ति होता है, सूचनाओं को इधर उधर पहुंचाने का काम करता है, प्रचारक कहलाता है, ठीक है। अब नीचे देखिएगा तो यहाँ लिखा हुआ है इंडियन मिरर नामक अखबार किसने लिखा, तो इंडियन मिरर नामक अखबार जो है किसने लिखा था, देवेंद्रनाथ टैगोर लिखे थे। याद रखिएगा इंडियन मिरर नामक अखबार किसने लिखा था, तो देवेंद्रनाथ टैगोर लिखे थे, ठीक है। देवेंद्रनाथ टैगोर लिखे थे इंडियन मिरर अठारह सौ छियासी में प्रकाशित हो रही है। उसके बाद से यही लिखा हुआ है कि बदरुद्दीन तैयब जी देखिए सतासी में, पचासी में कौन किया, पचासी में किया डब्ल्यू सी बनर्जी, मुंह बना के बैठे हुए थे। ओकरा बाद कौन थे, दादाजी को बुलाया गया छियासी में, और सतासी में अभी बोले आप लोगों को कौन किए, तो बदरुद्दीन तैयब जी मियाँ भाई। और अट्ठासी में ईसाई को बुला दिया जा रहा है किनको, जॉर्ज यूल को, ठीक है। इस बात को याद रखिएगा। यहाँ लिख रहा है कि दादा भाई नौरोजी की किताब है, नौरोजी जी की किताब है poverty and un British rule in India, ना तो poverty and un British rule in India जो है ये किताब किसने लिखा था, तो याद रखिएगा दादा भाई नौरोजी ने लिखा था। और ये किताब की क्वेश्चन जो है कई बार पूछता है। सबसे ज़्यादा जरूरी है कि इसमें किस बात की चर्चा की गई थी, तो ब्रिटिश शासन के आर्थिक परिणामों की बहुत तीखी आलोचना की गई थी। यानी ब्रिटिश शासन के आर्थिक जो परिणाम थे, परिणामों का तीखा आलोचना किया गया था। तो ये ब्रिटिशों का आलोचना किए हुए थे किस किताब में, poverty and un British rule in India, ठीक है। लेकिन उसमें आर्थिक परिणामों का तीखी आलोचना किया गया था। इस बात को याद रखिएगा क्योंकि क्वेश्चन जो है अब जो है बीपीएससी स्मार्ट वे से क्वेश्चन पूछने की कोशिश कर रहा है, ठीक है।
अब आएगा उभरता हुआ राष्ट्रवाद। उभरता हुआ राष्ट्रवाद में समझेंगे। अब ये देखेंगे तो यहाँ पर मेंशन किया हूँ मैं कि विधान परिषद में भारतीयों को जगह दी जाए। मेन क्या था कि इनकी मांग क्या थी कि विधान परिषद में हमको भी जगह जगह दी जाए। एटलीस्ट इनको नेता बनना था। जितने भी कांग्रेस के अध्यक्ष थे या कांग्रेसवासी जो थे, कांग्रेस के जो संसद उनको नेता बनना था, ठीक है। कांग्रेस चाहती थी कि सरकार में भारतीयों को भी ऊंचे पद दिया जाए, मतलब सरकार में भी ये आना चाहते थे, ठीक है। सिविल सेवा से जो लंदन में होती है उसके साथ साथ भारत में भी इसकी एग्जाम कराया जाए, ठीक है। मतलब सिविल सेवा का परीक्षा जो है, आईसीएस की जो एग्जाम होती थी वो भारत में भी कराया जाए, ठीक है। निरस्त मतलब क्या होता है? निरस्त मतलब होता है किसी कानून को समाप्त कर देना, निरस्त करना कहलाता है, ठीक है, है ना। वही करा या आर्म्स एक्ट वगैरह को इसको निरस्त कर दिया गया रिपन द्वारा और वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को, ठीक है। अब लिखा है डिंसा वाचा नामक एक मध्यवर्गीय नेता। अब डिंसा वाचा नामक एक क्या थे? मध्यवर्गीय नेता थे जो अठारह सौ अठहत्तर, अठासी, सतासी में नौरोजी से संबंधित हुए। नौरोजी को संबंधित करते हुए कि क्या लिखते हैं, एक लेटर लिखते हैं और ये कहते हैं कि बहुत चिंता के विषय है कि सब कोई सूतल है, है ना, हम लोग खाली हल्ला करके क्या करेंगे। जैसे फिरोज शाह जो है ये अपने काम में बिजी है, बाकी लोग सुतले हैं सब। मतलब ये डिंचा वाचा जो थे एक मध्यम वर्गीय नेता थे और वो दादा भाई नौरोजी को लेटर लिख के ये सचेत करते हैं कि हम लोग सिर्फ इसमें इस आंदोलन में कूद रहे हैं लोग, बाकी सारे लोग तो आराम से घरे सुतल है लोग, हल्ला करता है लोग, चुपचाप सुतल रहता है लोग, और जब एंड टाइम आता है तब आ जाता है लोग। जैसे कि फिरोज शाह को बोलता बोलते हैं और भी बहुत सारे नेताओं के बारे में इन्होंने दादा भाई नौरोजी से शिकायत किया था एक्चुअली में। आगे आ जाइए। अब स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसे मैं लेकर रहूंगा, इस किसने कहा था? सबको ही जानता है, बाल गंगाधर तिलक जो थे इनकी आ, कथन है, बहुत फेमस कथन है कि स्वतंत्रता हमारी जन्मसिद्ध अधिकार है और इसको मैं क्या करूंगा, लेकर रहूंगा। ये बाल गंगाधर तिलक द्वारा ये कहा गया था। अब यहाँ देखिएगा तो लिखा हुआ है कि बंगाल, पंजाब और महाराष्ट्र, अब कौन कौन क्या है, तो देखिए ग्रीन कलर होगा, ग्रीन कलर से मैच किया हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। बंगाल से थे बिपिन चंद्रपाल, एक्चुअली में बाल है ना, बाल लाल और पाल, बाल लाल और पाल, इस इससे काफ़ी ज़्यादा ये प्रचलित थे बाल लाल पाल से, ठीक है, बाल लाल पाल। तो बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय और बिपिन चंद्र पाल, ये ये तीनों नाम जो काफ़ी ज़्यादा फेमस थे। और चौथे जो थे अरविंदो घोष थे, वो भी काफ़ी फेमस थे। ये सब गरम दल के थे। गरम दल वो दल था जो कि अंग्रेजों को चाहता था कि पिट पाट के शांति कर दे, और नरम दल वो था जो चाहता था अंग्रेजों को हाथ जोड़ के विनती पूर्वक उनसे काम को निकलवा ले, ठीक है। तो बंगाल से बंग, बिपिन चंद्र पाल जो थे, बाल लाल पाल में पाल जो थे वो कहाँ के थे? बंगाल के थे, ठीक है। तो बिपिन चंद्र पाल कहाँ के थे? बंगाल के थे। और बाल गंगाधर तिलक जो थे वो ना कहाँ के थे? तो महाराष्ट्र के। और पंजाब से कौन थे? तो लाला लाजपत राय थे। कौन थे भैया? लाला लाजपत राय। याद रखिएगा तीनों चीज़ का, ठीक है। ये क्या कहते थे? ये कहते थे कि निवेदन की राजनीति जो है मत कीजिए लो, यानी जो नरम दल थी वो निवेदन की राजनीति करती थी। और इनका कहना था कि निवेदन का राजनीति क्या है, मार ऐसे नहीं अंग्रेजों को कि शांति से है ना वो लोग वो लोग शांति भंग कर दे, ठीक है ना। तो ये लोग हाथ जोड़ने वाला नहीं, हाथ तोड़ने वाली सिद्धांत पर काम कर रहे थे ये गरम दल वाले, ठीक है। उसी में तिलका जो, जो तिलक थे, बाल गंगाधर तिलक जी, उन्होंने कहा कि स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसे मैं लेकर रहूँगा। स्वराज्य मतलब हमारा राज्य, हमारा देश, ये मेरा क्या है, जन्मसिद्ध अधिकार है, ये मेरी जगह है तो मेरा ही ना अधिकार है इस पर, और इसे तो हम लोग लेके रहेंगे। 1905 ईस्वी में कर्जन का करता है, पहला उन लोगों का आर्म्स एक्ट फैलिया गया, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट फैलिया गया, क्योंकि रिपन साहब आए और रिपन साहब आके ये सारी चीज़ों को ख़त्म कर दिए। यहाँ तक इल्बर्ट बिल लाके और भी अंग्रेजों पर दबाव बनाना शुरू कर दिया। अपने ही अंग्रेज वायसराय जो थे उन्होंने ही दबाव बनाना शुरू कर दिया कि इस पर अंग्रेजों पर, जिससे क्या हुआ, अंग्रेजों की थोड़ी सी कमियां झलकने लगी और लोग और ज़्यादा उस पर हल्ला करना शुरू कर दिए, जिसका नतीजा ये हुआ कि अंग्रेज पर भारतीय लोग हावी होने लगे। अब अंग्रेज देखा कि मेनली जितने भी नेता हैं ये कहाँ से हैं, ज़्यादातर नेता कहाँ से, तो उन्हें पता चला कि उनकी ज़्यादातर जो नेता है जो इस आंदोलन में बढ़ चढ़ कर भयानक रूप से भाग ले रहे हैं वो सब बंगाल का है, और बंगाल में जनसंख्या ज़्यादा थी। और दूसरा रीज़न क्या था कि बंगाल में हिंदू मुस्लिम की आबादी बहुत ज़्यादा थी, मतलब कि बहुत ज़्यादा मात्रा में हिंदू भी लोग भी थे और बहुत ज़्यादा मात्रा में मुस्लिम लोग भी थे। इसी कारण से अंग्रेजों ने दिमाग लगाया और उस बंगाल को, पूरे बंगाल को जो कि बांग्लादेश हम लोगों में सम्मिलित रूप से था, उसको बांट दिया। तो कौन बांटा था? तो कर्जन। याद रख याद रखिएगा, इसको याद करने का तरीका है कि कर्जन क्या किया था, कर्जा लिया था चुट्टा और क्या किया, बंगाल को विभाजन कर दिया। कब कर दिया? 1905 में, ठीक है। तो पाँच रुपये कर्जा लिया हुआ था, कितना रुपया? उन्नीस सौ पाँच रुपये कर्जा लिया हुआ था। कौन लिया हुआ था? कर्जा यानी कर्जन लिया हुआ था। कर्जन ने क्या किया, बंगाल को बांट दिया, विभाजन कर दिया दो भागों में। कहा कि पूर्वी पाकिस्तान और ये सॉरी पूर्वी बंगाल और पश्चिमी बंगाल के रूप में इसने दो भागों में बांट दिया। लेकिन उसकी मंशा थी आधा दूर हिंदू आधा दूर मुस्लिम, और उसके बाद धीरे धीरे वो हिंदू मुस्लिम में लड़ाना शुरू कर दिया। और उसकी जो मंशा थी ये बांटने का, हालांकि बाद में जाके फिर बंगाल एक हो गया, लेकिन जो वो बीज बोया था कि हिंदू मुस्लिम में नफरत कर दें ताकि आगे हम लोग को अपनी शासन करने में आसानी हो सके, ठीक है। क्योंकि देखिए अंग्रेज एक्चुअली क्या हुआ था ना कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में डर गए थे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में क्या हुआ था कि पहली बार ऐसा हुआ था कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब मिलके मन भर कूटा था अंग्रेजों को। अंग्रेज चाहते थे कि इनको आपस में ही लड़ा कर रखा जाए ताकि भविष्य में जाके हम लोग खिलाफ खड़ा हों तो पहले अपने ही में लड़ जाए, ठीक है। और जिसका नतीजा आगे हुआ, जब अंग्रेज जब यहाँ से जाना शुरू किए तो पाकिस्तान जो है भाग गया इधर से निकल के, और उसकी वजह से बांग्लादेश पाकिस्तान कितना तबाही हुआ वो सारी चीज़ें आगे आप लोग को पढ़ा जाएगा और सभी आप सभी को जानते भी होंगे, ठीक है। तो कर्जन सिंपली बात क्या जानना है कि कर्जन जो था वो 1905 ईस्वी में बंगाल का विभाजन कर देता है। क्या कर देता है? बंगाल को दो भागों में बांट देता है, ठीक है, दो भागों में बांट देता है। और कहता क्या है कि हम प्रशासनिक सुविधा के आधार पर बांट रहे हैं कि हम लोग को प्रशासनिक प्रशासन करने में यानी कि ये इसकी देखभाल करने में हम लोग को परेशानी हो रहा है, इसीलिए इसको दो भागों में बांट दे रहा है ताकि छोटा एरिया को आसानी से देखा जा सकता है। दो दो एरिया में दो दो इस क्षेत्र के मालिक रहेंगे और अलग अलग लोग इसको देखेंगे तो बेहतर तरीका से होगा, एक आदमी से ये पूरी बंगाल कंट्रोल नहीं हो पा रहा है। तो प्रशासनिक बहाना देके, लेकिन मन क्या था, इनकी मंशा क्या थी, धार्मिक आधार पर बांटना, और जो कि उन्होंने किया भी था।
इसके खिलाफ में क्या हुआ कि स्वदेशी आंदोलन स्वदेशी आंदोलन बहुत ज़बरदस्त तरीके से चला। याद रखिएगा स्वदेशी आंदोलन, बहिष्कार आंदोलन, ठीक है, बहुत सारे आंदोलन चलाए गए। इसी में रविन्द्रनाथ टैगोर जो है अमार सोनार बांग्ला नामक गाना भी जो गाते हैं, जो कि बांग्लादेश का आज राष्ट्रीय गाना भी है, ठीक है। उस उसके बाद से बहुत सारी चीज़ें हुई। कांग्रेस का अध्यक्षता में जो है पूर्ण स्वराज्य स्वराज्य की मांग करने की बात कही जाने लगी कि नहीं ऐसे काम नहीं चलेगा, ठीक है। तो ये जब बांट देते हैं ना, क्या करते हैं अंग्रेज जो है इसको बांट देते हैं बंगाल को दो भागों में, तो स्वदेशी आंदोलन शुरू हो जाता है। क्वेश्चन पूछेगा कि किस किस घटना के बाद स्वदेशी आंदोलन को चलाने की बात या स्वदेशी आंदोलन चलाया गया, तो कर्जन द्वारा बंगाल विभाजन के बाद, ठीक है। उसके बाद इस साइड में देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि मेज पर अखबार, मेज पर रखे अखबार का नाम देखिए। अब अखबार का नाम क्या है, तो तिलक के संपादन से निकले निकलने वाली मराठी अखबार। देखिए मराठी जो अखबार था एक्चुअली में जो भी जो मराठी अखबार था वो था इंग्लिश भाषा में। क्या था भैया, मराठी अखबार था इंग्लिश भाषा में, है ना। और केसरी जो के, केसरी अखबार जो था, है ना, केसरी अखबार, केसरी मराठी अखबार केसरी, केसरी ब्रिटिश शासक का कट्टर आलोचक बन गया। और मराठी अखबार था अंग्रेजी में और केसरी अखबार था वो मराठा में। याद रखिएगा दो अखबार छापते थे, एक मराठी अखबार, मराठी अखबार मतलब नाम था इसका मराठी, ठीक है, मराठा, मराठी अखबार नाम था, ठीक है। ये जो मराठी अखबार था वो अखबार जो था वो किस भाषा में था, एक मिनट रुकिए। इसमें क्या था कि जो अंग्रेज, जो बाल गंगाधर तिलक द्वारा जो अखबार जो चलाया गया था, वो जो अखबार जो थे वो दो तरह का अखबार थे। एक तो मराठा अखबार था, एक अखबार का नाम था मराठा। याद रखिएगा ये कन्फ्यूजन होता है बहुत ज़्यादा। एक अखबार का ही नाम था, क्या नाम था, मराठा, ठीक है, मराठा अखबार का नाम था जो कि अंग्रेजी में था। और दूसरे अखबार का नाम था मरा, दूसरे अखबार का नाम था केसरी। क्या नाम था, दूसरे अखबार का नाम था केसरी, ठीक है। केसरी जो अखबार था वो मराठी भाषा में था, ठीक है। तो मराठा जो अखबार था वो क्या था, अंग्रेजी में था। और केसरी जो, जो मराठी जो अखबार थी, जो केसरी जो अखबार था वो की मराठी भाषा में थी। इसको एक बार फिर से देख लीजिए, मराठा अखबार और केसरी अखबार, दो अखबार थे, मराठा और केसरी। मराठा था अंग्रेजी में, ठीक है, इंग्लिश में यानी अंग्रेजी में, ठीक है। और केसरी जो अखबार था वो था मराठी भाषा में, ठीक है। दो अखबार थे, किसके द्वारा चलाया जा रहा था, तो बाल गंगाधर तिलक द्वारा चलाया जा रहा था, ठीक है। नीचे आते हैं, नीचे समझते हैं। यहाँ पर देखेंगे तो लिखा हुआ आंध्र आंध्र के डेल्टाई इलाके में वंदे मातरम आंदोलन के नाम से जाना जाता है। मतलब कि जो आंध्र वाला, आंध्र आंध्र प्रदेश के जो डेल्टाई क्षेत्र था वहाँ पर जब ये स्वदेशी आंदोलन गया तो इस स्वदेशी आंदोलन को वहाँ पर वंदे मातरम आंदोलन नाम से जाना जाता है। तो क्वेश्चन पूछेगा है ना ये कि वंदे मातरम आंदोलन जो है किस आंदोलन से संबंधित है, तो स्वदेशी आंदोलन से संबंधित है, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे तो लिखा हुआ है क्या, 1906 ईस्वी में अब जो अंग्रेज जो था ना यहीं पर चुप नहीं बैठा, उसने देखा कि लोग बहुत ज़्यादा हल्ला कर रहे हैं, जो कि पाँच में जो कर्जन जो किया था बंगाल का विभाजन किया था, तो देखना कि देखा कि बहुत सारे लोग जो है इसका हल्ला कर रहे हैं, विरोध कर रहे हैं, तो उसने दिमाग लगाया, सोचा कि फिर ये एक होकर विरोध करेंगे। पूरी प्लानिंग से पहले से था। उसने क्या किया, 1906 ईस्वी में मुसलमानों को बुलाया और मुसलमान जमींदारों और नवाबों को बुलाया, ढाका में बुला के ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की गठन कर दी और उनको बुला के क्या बोला, कहा कि आप लोग भी एक क्या कीजिए, मुस्लिम के लिए एक अलग ग्रुप बना लीजिए, क्योंकि ये जो कांग्रेस बना हुआ है उन्नीस सौ पचासी में, ये अब मुसलमानों का थोड़ी ग्रुप है, ये हिंदुओं का ग्रुप है। आप काम कीजिए, एक, एक मुस्लिम का अलग ग्रुप बना लीजिए, ठीक है। मुसलमानों ने, मुस्लिम नेताओं जो थे, जो सत्ता की लालची थे, उन्होंने बात मान ली और एक अपना अलग ग्रुप बना लिया जिसका नाम रखा ऑल इंडिया मुस्लिम लीग गठन, ठीक है। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग गठन की स्थापना कर दी गई कब, उन्नीस सौ छह ईस्वी में। बस यही काम करना था अंग्रेजों को, बाकी सारी कहानी उनके लिए फ्री हो गई थी, ठीक है। तो लीग ने क्या किया, अब लीग की जो स्थापना कर दी गई थी, अब जैसे लीग की स्थापना हो रही है तो जो बंगाल विभाजन किया गया था, आधा मुसलमानों के दे दिया गया था, आधा हिंदुओं को दे दिया गया था। तो अब क्या हुआ, अब लीग जो है इस बात का समर्थन करने लगा कि बहुत अच्छा हुआ है, हमारे लिए हमारा जगह मिल गया है, ठीक है। यानी कि लीग जो है बंगाल विभाजन क्या करने लगा, समर्थन करने लगा। यहीं पर ही गलत कदम उठाया मुस्लिम लीग वाला और बाद में जाके जिसकी खमियाजा जो है आप सभी को देख रहे हैं, भुगतना पड़ रहा है इन लोगों को, ठीक है। तो मुसलमानों के लिए अब उसने और भी दिमाग लगाने लगा, क्या किया कि बोला कि अंग्रेज ने चढ़ाना शुरू किया और मुस्लिम लीग ने मांग की क्या कि हमें हमारे लिए अलग निर्वाचन की व्यवस्था की जाए। निर्वाचन मतलब होता है इलेक्शन की, अलग इलेक्शन की व्यवस्था कराया जाए, ठीक है। उन्नीस सौ नौ ईस्वी में सरकार ने इस बात को मांग मान ली, मान क्या ली, उन्हीं का चाल था तो मानना ही था, वो तो झूठों के इनसे बोला कि तुम कहोगे तब ना देंगे। तो मुसलमानों ने यानी मुस्लिम लीग वालों ने, एक्चुअली में मुसलमान यहाँ वर्ड नहीं सूट करेगा क्योंकि सारे मुसलमान मुस्लिम लीग के समर्थक नहीं थे, बहुत कम ही थे जो मुस्लिम लीग के सपोर्टर थे और कांग्रेस के पास ज़्यादा मुसलमानों की संख्या थी, ठीक है। तो ऐसा नहीं था कि कांग्रेस जो पार्टी बनी हुई थी, यानी वर्तमान कांग्रेस नहीं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, अभी किसी पार्टी से मतलब नहीं है, पहले की बात कर रहा हूँ। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो था उसमें जो थे मुस्लिम जो थी वो बहुत ज़्यादा थे, ऐसा नहीं कि उसमें कम था। और मुस्लिम लीग जो एक स्पेशल मुस्लिमों का पार्टी बना था उसमें उतनी संख्या नहीं थी, उतना लोग भी सपोर्ट नहीं करते थे। अलग भले निर्वाचन मांग लिया और इसको सरकार मान भी लिया। तो क्वेश्चन पूछेगा, और ये जो था ना उन्नीस सौ नौ ईस्वी में जब माना था ना, उसी समय से ही तो मेन जड़ शुरू हो गया, ठीक, अलग निर्वाचन की व्यवस्था कर दिया। और इसी को राजेंद्र बाबू बोलते थे कि जो भारत में हिंदू मुस्लिम यानी सांप्रदायिकता का जो जनक है, उन्नीस सौ नौ ईस्वी में मार्लो मिंटो जो सुधार आया वही उसी को माना जाता है। इसी समय मार्लो मिंटो सुधार आया था और उसी सुधार ने क्या किया, अलग निर्वाचन की बातें कह दी, ठीक है, मुसलमानों के लिए अलग सीट फिक्स कर दिया। उसी बीच में उन्नीस सौ सात ईस्वी में देखेंगे घटना में, तो उन्नीस सौ सात में क्या हो रही है, सात में सूरत में एक अधिवेशन हो रही है, कांग्रेस की अधिवेशन। और उस अधिवेशन में कांग्रेस में नरम दल गरम दल टूट जाता है, अलग हो जाता है। कारण क्या होता है, जो पाँच में जो कर्जन जो घटना किया था, बंगाल को बांटा था, इसके वजह से दोनों आपस में झगड़ा कर रहे थे। कौन झगड़ा कर रहे थे, नरम दल वाले और गरम दल वाले। नरम दल गरम दल दोनों को बता दिए। गरम दल में कौन कौन लोग थे, वो लोग बोल रहे थे कि अंग्रेज की इसी तरह हाथ पर हाथ हम लोग ढक बैठा रह जाएगा तो अंग्रेज क्या से ना क्या कर देगा, ठीक है।
और उधर के नेता समझाते थे कि हम लोग बात किए हैं अंग्रेज से, कोई ना कोई मामला निकलेगा, ये इसको जो विभाजन किया इसको वापस लेना पड़ेगा, रद्द करेगा। बस ये लोग खिसिया गए, चप्पल जूता उठा के फेंक के मार के चले गए लोग गरम दल वाले कि भाई तोर बात ना मानता हूँ, ठीक है, समझ रहे ना। तो यहीं से सात में क्या हुआ, सूरत में अधिवेशन हो रही है कांग्रेस की, सात में ये सब साथ नहीं रहे। तो याद रखिए 1907 के जो कांग्रेस अधिवेशन हो रही है इस सात में साथ नहीं रहे। कौन कौन साथ नहीं रहे, गरम दल और नरम दल, दोनों की जगह दोनों के रास्ते अलग अलग हो गए, ठीक है, जो कि आगे चल के 1916 में मिलेंगे। यहाँ पर देखिएगा लिखा हुआ है 1916 ईस्वी में लखनऊ अधिवेशन हो रही है 1916 में, और इस अधिवेशन में एनी बेसेंट ने इनको बुलाई, एनी बेसेंट बुलाई 1916 में। एनी बेसेंट जो थी वो भारत में होम, होम रूल आंदोलन की शुरुआत करने वाली थी और इनके साथ साथ तिलक भी थे, ठीक है, तिलक और होम रूल लीग, ये एनी बेसेंट दोनों ने होम रूल लीग यानी कि ये आंदोलन चलाया हुआ था। याद रखिए क्वेश्चन पूछता है। तो एनी बेसेंट जी आई है ना, एनी बेसेंट, और ये महिला थी, और एनी बेसेंट क्या की 1916 की कांग्रेस की अध्यक्षता करती है। और वो जब बुलाई तो चाहे नरम दल हो या गरम दल हो या मुस्लिम लीग हो, सब आ गए। जाहिर सी बात है बुला कौन रहा था, है कि नहीं है। तो एनी बेसेंट जी बुलाई कि आप लोग आइए बैठिए यहाँ पर, मामला सलटाइए, आप लोग के बीच में क्या हुआ था बात बताइए लोग, सबके बीच में मध्यस्थता कराई, बात कराई। इसमें मुस्लिम लीग जो 1906 से ही अलग हुआ था, 9 से ही अपना अलग निर्वाचन मांग लिया था, और सात में साथ नहीं रहे थे गरम दल नरम दल, इन तीनों को बुला के बात कराई, बोली कि ऐसे नहीं है कि आपस में आप लोग झगड़ा करते रहिएगा तो देश आज़ाद होगा, सब एक साथ मिलकर पहले अंग्रेज को निपटाइए, बाद में आप लोग अपना लड़ते रहिएगा। तो सब क्या हुए, मिल गए लो। कब की मिले लो, तो किस अधिवेशन में मिले लो, सात में अलग हुए थे, सात में सात छोड़ दिए थे, और सोलह में लखनऊ अधिवेशन हो रही है, लखनऊ में कांग्रेस अधिवेशन हो रही है, उस अधिवेशन में इन सबको ला के बुला के बैठाया गया और मीटिंग कराया गया। तो ये सब बात मान ली है, ठीक है, समझौता हो गया तीनों के बीच में, ठीक है। साइड में देखेंगे, इधर कुछ छूटा नहीं ना, साइड वाला तो पकड़ के रखना है ना, क्योंकि साइड वाला चीज़ को साइडे से निकल जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ लिखा है कि आर्य समाज के, के लिए सक्रिय सदस्य थे। कौन सक्रिय सदस्य थे, तो यहाँ पर दिया हुआ लाला लाजपत राय, और ये लाला लाजपत राय पंजाब के जाने माने राष्ट्रवादी नेता थे। और यहाँ एक और चीज़ यहाँ मेंशन करना छोड़ दिया है, हालांकि मैं पिछले चैप्टर में पढ़ाया हूँ कि जो लाला लाजपत राय थे वो पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना किए थे, याद रखिएगा, ठीक है। और उसके बाद क्या है कि ये वह जो है आर्य समाज के भी सक्रिय सदस्य थे। तो आर्य समाज के सदस्य कौन थे, ठीक है, कौन सदस्य थे, तो भैया एक सेकेंड सम्मान कॉलिंग, एक मिनट रुक जाइएगा, आगे आएंगे, आगे समझेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ साइड में जो बता रहा था कि आर्य समाज के सदस्य थे। अब क्वेश्चन पूछ दे कि आर्य की स्थापना किसने की थी, आर्य समाज क्या, तो मैं एक बार बताया था कि आर्य को दया नहीं आती है, मतलब एक ट्रिक्स बताया था, ऐसा नहीं किसी की भावना को ठेस पहुंचे। आर्य को दया नहीं आती है मतलब कि आर्य की समाज की स्थापना किए थे दयानंद सरस्वती, और उसके सदस्य बने हुए थे कौन, लाला लाजपत राय। क्वेश्चन पूछ देगा कि लाला लाजपत राय निम्न में से किसके सदस्य थे, तो आर्य समाज के भी सदस्य थे, इसलिए जानना जरूरी पड़ जाता है, ठीक है। यहाँ चीज़ें तो हम लोग समझ गए कब टूटा कब जुटा लो ये दोनों, है ना, दोस्ती फिर से कब वापस इनकी आ गई, ठीक है।
अब आम लोगों की क्या थी, ज़िंदगी मुश्किल होती जाती थी और व्यवसायिक समूह युद्ध में बेहिसाब मुनाफा कमा। ये चीज़ क्या लिखा हुआ है, ये वर्ड, इस वर्ड का मतलब क्या है, हुआ क्या था कि जो विश्व युद्ध शुरू हुआ था तो विश्व युद्ध में यूरोप जो है पूरी तरह से बिजी हो गई थी युद्ध में लड़ने में। प्रथम विश्व युद्ध, दूसरे विश्व युद्ध की कहानी आप सुने होंगे, नाइन्थ क्लास का जो पढ़ाया हूँ इतिहास में, बहुत डिटेल में समझाने की कोशिश किया हूँ। उन्नीस सौ चौदह से लेकर उन्नीस सौ अठारह तक प्रथम विश्व युद्ध और उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर उन्नीस सौ पैंतालीस तक दूसरा विश्व युद्ध हुआ था। दोनों में जर्मनी की हाल बुरी हो गई थी। पूरी कहानी को बहुत मजे मजे से सुनाया हूँ आप सभी को, नहीं होगा तो आप एक बार समय निकाल के उसको वीडियो को देखिएगा अगर आप नहीं देखे होंगे तो, ठीक है। तो उस दोनों युद्ध में क्या हो गया था, पूरी तरह से यूरोप जो है पूरी तरह से बिजी था, क्योंकि मित्र मित्र राष्ट्र और धुरी राष्ट्र पूरी तरह से लड़ रहे थे और उसके साथ साथ सपोर्टर देश। अब हुआ क्या था कि अब यूरोप उसमें बिजी था, तो यूरोप में क्या हो रही थी, मैन्युफैक्चरिंग बंद हो गई थी, यानी कि उत्पादन जो सामान, उस सामानों का उत्पादन जो है कम पड़ गया था, क्योंकि लोग अस्त व्यस्त इधर उधर बिजी थे युद्ध में लड़ने में, तो वहाँ उत्पादन क्या हो गया था, कम हो गया था। अब बाकी दुनिया के जो लोग थे, ऐसा तो नहीं है कि बाकी दुनिया के लोग पहनना छोड़ देंगे, खाना छोड़ देंगे, सामान को यूज करना छोड़ देंगे, उनको तो सामान चाहिए, है कि नहीं है। तो उस समय क्या हुआ, भारत में जितनी भी कंपनियां थी, भारत में जितने भी उद्योग धंधे थे, उनकी सामान का डिमांड बढ़ गया, क्योंकि यूरोप वाले का सामान रुक गया, तो जिसके लिहाजा क्या हुआ कि भारत की जो कंपनियां तेज़ी से ग्रो करने लगी। यही कारण है कि उस समय जब जो बंगाल विभाजन जब अंग्रेज किया हुआ था, तो उस समय स्वदेशी जो आंदोलन चला, उस स्वदेशी आंदोलन में भारतीय बड़े बड़े उद्योगपतियों ने बड़ी बड़ी कंपनियां लगाना शुरू किया, जिसमें आप लोग पढ़े होंगे, लोग ज्योग्राफी में पढ़ाया हूँ, उन्नीस सौ सात ईस्वी में जो ये टिस्को की स्थापना की गई, Tata iron steel company Jamshedji Tata द्वारा, उसको जूट मिल की स्थापना ने बहुत सारे मिलों की धीरे धीरे स्थापना होना शुरू हो रही है उसी के बीच में, उसी के दशक के बीच में स्वदेशी आंदोलन के प्रभाव पड़ने के वजह से, ठीक है। तो धीरे धीरे भारत में कंपनियां स्टेबल हो चुकी थी, है ना, और उसका अभी कंपनी आगे रन करना शुरू की थी, तभी दूसरे प्रथम विश्व युद्ध हो गया, यूरोप ठप हो गया और भारतीय कंपनी को पूरी तरह से मौका मिल गई, भारतीय उद्योगपतियों को पूरा भरपूर मौका मिल गया और इनकी सामान जो है पूरी दुनिया में बेचाने लगी। मतलब क्या हुआ, आम जनता की भले ही हालत खराब हो रही थी देश में चाहे दुनिया में, लेकिन बिजनेसमैन का बिजनेस खूब चल दिया था विश्व युद्ध में, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछेगा विश्व युद्ध में निम्न में से किन लोगों को मुनाफा हुआ था या फायदा हो रहा था, तो किसको भैया, तो व्यवसायी व्यवसायियों को। और ये क्वेश्चन हुआ ना, ये कथन वाला क्वेश्चन इस टाइप का पूछ देता है, इसीलिए बताना जरूरी पड़ जाता है, ठीक है। आगे आ जाइए। अब यहाँ लिखा है उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में रूस में एक रूस में क्रांति हुई, उसको उन्नीस सौ सत्रह की क्रांति कहा जाता है, या बोल्शेविक क्रांति भी कहा जाता है, है ना। उन्नीस सौ सत्रह में एक्चुअली में रूस के अंदर ही गृह युद्ध शुरू हो गया था, क्योंकि रूस के पास पंद्रह लाख सेना थी और वो प्रथम विश्व युद्ध में उसमें से छः लाख सेना मर चुकी थी। बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था रूस को, हद से ज़्यादा नुकसान हुआ था। रूस की अर्थव्यवस्था धीरे धीरे डगमगाने लगी थी। तो रूस के जनता ही रूस के अपने रूस के जार, ये रूस के जार मतलब होता है रूस के सम्राट के खिलाफ आवाज़ उठाना शुरू कर दी थी, जिसको बोल्शेविक क्रांति या उन्नीस सौ सत्रह की ये रूसी क्रांति भी कहा जाता है, ठीक है।
आगे आ जाइए, अब नीचे देखेंगे तो ये महात्मा गांधी अब एंट्री मारते हैं इस आंदोलन में। गांधी जी जो थे वो अब यहाँ देखिए कितनी बढ़िया बात लिखा हुआ है, 46 बरस की उम्र में 1915 में दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे। सबको ही जानता है कि गांधी जी 1915 ईस्वी में दक्षिण अफ्रीका से भारत आते हैं, ठीक है, भारत आते हैं। कब आते हैं भैया? 1915 में गांधी जी आते हैं, 1915 में भारत में आते हैं। कहाँ से आते हैं? अफ्रीका से आते हैं। इस बात को सब कोई जानते हैं, सब किसी को पता होगा। गांधी जी लेकिन आते हैं कब? 1915 ईस्वी को, लेकिन 9 जनवरी 1915 का इस बात को याद रखिएगा। कब आते हैं? 9 जनवरी 1915 को। इसीलिए 9 जनवरी को प्रवासी अब भारतीय दिवस भी मनाया जाता है। प्रवासी मतलब होता है बाहर से आए हुए लोगों का, ठीक है। तो 9 जनवरी को 1915 में ये गांधी जी आते हैं अफ्रीका से भारत। अफ्रीका में वो अफ्रीका में वहाँ पर किसी का अदालत मतलब केस लड़ रहे थे और वहाँ भी कोले को, काले गोरे का भेदभाव को दूर करके आए हुए थे। काफ़ी ज़्यादा प्रचलित थे अफ्रीका में, ठीक है। जब भारत आते हैं तो इनकी उम्र कितनी थी? 46 वर्ष की उम्र थी। और यही क्वेश्चन जो करा ना कि इसी तरह का क्वेश्चन तो उठा के पूछ देता है। और यही चीज़ें जो है, मैं यही चीज़ तो नोट्स में बना रहा हूँ, इसी चीज़ों को इतनी छोटी छोटी को मेंशन किया हो। जैसे यहाँ पर कैसे 9 जनवरी मिस कर दिया है कि दिया है सिर्फ 1915 का है, लेकिन नहीं दिया है कि 9 जनवरी 1915 का है, ठीक है। इस बात को मैं चाह रहा हूँ कि अपने नोट नोट्स जो बनाऊँ उसमें बढ़िया से मेंशन करूँ, ताकि जो यहाँ पर डाटा दी गई उस डाटा के आगे पीछे भी चीज़ों को देख लेंगे ना तो हमें नहीं लगता कि एग्जाम में कुछ भी छूटेगा। बहुत बेहतरीन नोट्स बनेगा, आप सभी को जब लास्ट में मिलेगा तो वैसा नोट्स आप सच में देखिएगा तो बहुत अच्छा लगेगा आपको। नोट्स का काफ़ी ज़्यादा उससे प्रभाव प्रभावित होइएगा, ठीक है। तो आगे आएगा चीज़ें सबसे धीरे धीरे। तो सब, सब, सबसे पहले समझिए 9 जनवरी 1915 को गांधी जी आते हैं भारत में। जब आते हैं तो कितने साल के थे? तो 46 साल के थे। भारत में आए, भारत में कहाँ से लड़ते? अफ्रीका से। अफ्रीका में क्या कर रहे थे? तो नस्ल भेदी पाबंदियों के खिलाफ जो है लड़ रहे थे। यानी नस्ल भेदी मतलब गोरे काले वाला भेदभाव का लड़ाई लड़ रहे थे अफ्रीका में, ठीक है। उसके बाद ये भारत लौटते हैं। भारत जब लौटते हैं तो यहाँ देखेंगे, यहाँ देखेंगे तो लिखा हुआ है नटाल कांग्रेस की स्थापना। नटाल कांग्रेस की स्थापना जो है ये दक्षिण अफ्रीका में अठारह सौ पंचानवे में, यहाँ देखेंगे लिखा हुआ अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में महात्मा गांधी ने नटाल कांग्रेस की स्थापना किया था, है ना। कहाँ पे किया था? तो अफ्रीका में। क्वेश्चन पूछेगा नटाल कांग्रेस की स्थापना किसने किया था? नटाल कांग्रेस की स्थापना तो गांधी जी द्वारा किया गया था अठारह सौ पंचानवे में, कहाँ पे? अफ्रीका में किया गया था। तीन क्वेश्चन बन गया, नटाल कांग्रेस की स्थापना एक तो गांधी जी द्वारा, दूसरा अठारह सौ पंचानवे में, और तीसरा कहाँ किया गया था? तो तीसरा किया गया था अफ्रीका में। याद रखिए अठारह सौ पचासी में, इस बात से याद कर लीजिए, अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हो रही है। उसके 10 साल गांधी जी देखा देखी उसी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नाम से नटाल कांग्रेस नाम रख देते हैं। नटाल कांग्रेस रखते हैं कहाँ पे? अफ्रीका में। वही 10 साल बाद अठारह सौ पचासी से अठारह सौ पंचानवे में, ठीक है, महात्मा गांधी द्वारा इसकी स्थापना की जा रही है। बस चीज़ें ये दी गई है। अब यहाँ लिखा हुआ है कि महात्मा गांधी ने पूरे साल भारत में दौरा किया। एक्चुअली हुआ क्या, गांधी जी जब भारत में आए तो गांधी जी भारत में जब राजनीति में सक्रिय होने से पहले अपने एक गुरु के पास पहुंचे। उनके राजनीतिक जो गुरु थे उनका नाम था गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है। क्या नाम था? गोपाल कृष्ण गोखले थे उनके राजनीतिक गुरु। उनसे जाके पूछते हैं कि हम क्या करें, अफ्रीका से लौट के आ गए हैं, अब यहाँ पर क्या किया जाए। गोपाल कृष्ण गोखले बोलते हैं कि काम करो, साल भर चुपचाप यहाँ पर निरीक्षण करो, देखो कि देश की राजनीति भारत में कैसी चल रही है, ठीक है। तो उन्होंने साल भर सिर्फ टुकुर टुकुर देखा और उसके बाद और साल भर जो टुकुर टुकुर देख रहे थे तो कांग्रेस की मीटिंग में भी जा रहे थे, जो कि 1916 ईस्वी में लखनऊ की मीटिंग में गए हुए थे, है ना। जैसे लखनऊ वाला मीटिंग हुआ था ना, जहाँ पर एनी बेसेंट साहब इन सब किसी को एक कराई, ठीक है, उसी मीटिंग में ये भी गए हुए थे। उसी मीटिंग में पहुंच जाते हैं बिहार के राजकुमार शुक्ला जी। कौन पूछ जाते हैं? बिहार के राजकुमार शुक्ला जी थे, बिहार के चंपारण जिले के, है ना, मुरली भरुआ गांव के थे। मुरली भरुआ गांव के थे ये कौन जी? राजकुमार शुक्ला जी। और ये राजकुमार शुक्ला जी पहुंच जाते हैं कहाँ पर? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो सम्मेलन हो रही थी 1916 का, उन्नीस सौ सोलह लखनऊ वाला, उसमें ये पहुंचते और अपनी बात वहाँ पर परेशानियों को रखते हैं। तो वहाँ के नेता कहते हैं कि ये गांधी जी अब के अब के आए हुए अफ्रीका से लौट के फ्री फंड बैठे हुए हैं, इनको टांग के लेके जाइए और अपने बिहार में जो भी समस्या है उन समस्याओं को समाधान कराइए। शुक्ला जी गांधी जी से भेंट करते हैं। पहली बार गांधी जी और शुक्ला जी की भेंट वहीं पर होती है और वो जो है उनको बुला कर लाने की कोशिश करते हैं। गांधी जी उनको डेट रखते हैं कि हम आपके गांव आएंगे, जरूर आएंगे, आपकी समस्या को सलटाएंगे, लेकिन गांधी जी नहीं जाते हैं। दोबारा शुक्ला जी लेटर लिखते हैं, तिबारा लिखते हैं, बार बार लेटर लिखते हैं। गांधी जी को बार बार भुलिया दे रहे थे कि आ जाएंगे, कल आएंगे, और शुक्ला जी को नहीं जानते थे कि अठारह बिहारी आदमी, ऊपर से चंपारण का आदमी, ठीक है। तो उनको लगता था कि भाई साहब कि शुक्ला जी ऐसे ही लेटर लिख रहे हैं, हम तो भुलियाते रहेंगे तो मान जाएंगे। शुक्ला जी पहुँच गए गांधी जी के लगे, कहेंगे चलबा कि ना चलबा। तब गांधी जी बोले कि अरे चलेंगे मर्दे, यहाँ तक पहुँच गए हैं, बताइए हम बोलबे किए तो आएंगे, कि बोलना सो जाएगा, बार बार कह रहा है कि अब आएंगे कब आएंगे। गांधी जी को घिसिया के लेके, मतलब शुक्ला जी बुला के लेके मना के लेके आए अपने बिहार चंपारण में, ठीक है। बिहार में बुला के लेके आए, बिहार में अपने बिहार में लेके आते हैं। गांधी जी बिहार में आते हैं तो बिहार में उनके साथ साथ में चल जाते हैं कौन? राजेंद्र बाबू, याद रखिएगा फेमस नेता थे बिहार के, जो कि बाद में राष्ट्रपति भी बनेंगे, आप सभी को नाम सब कोई जानते हैं। तो राजेंद्र बाबू भी इनके संग संग चले जाते हैं। सब कोई जाता है तो पहली बार गांधी जी चंपारण पहुंचते हैं और चंपारण में जाके उनकी समस्या सुलझाते हैं। क्या समस्या थी? तो तीन कठिया प्रणाली वाली समस्या थी। अब क्या था भैया? तो 20 कट्ठे में तीन कट्ठे पर आपको नील की खेती करना पड़ता था अंग्रेजों को दबाव में, तो इसको बोला गया तीन कठिया प्रणाली। नील की खेती करने में समस्या क्या था भाई किसानों को? समस्या ये था कि नील की खेती करने के बाद जमीन जो होती थी बर्बाद हो जाती थी पूरी तरह से, ठीक है, है ना, वो जमीन क्या हो जाता, बंजर हो जाता था, ठीक है, और किसानों को कोई फायदा होता नहीं था। और दूसरी कारण क्या था कि जो नील की खेती होती थी उसी समय चावल की खेती यानी धान की खेती होती थी, तो धान छोड़ के नील की खेती ज़बरदस्ती अंग्रेज करवाते थे, ठीक है, जिससे उनकी अपनी खाद्यान्न फसलों की कमी होने लगी, है ना, और वो अपना टैक्स भर नहीं पाते थे। बहुत सारी समस्या किसानों का था, जिसके वजह से गांधी जी यहाँ पर पहुँचे और उनकी इनकी समस्याओं को समझे और समझ के यहाँ पर मामला सलटाने की कोशिश की। इसमें एक घटना भी बहुत ज़्यादा प्रचलित है। जब वो बिहार आए थे, कई बार मैं सुनाता हूँ, तो बिहार में आए हुए थे तो किसी दरोगा ने उनको, उनको आमंत्रित किया कि चल के हमारे साथ रात रात में डिनर कीजिए। गांधी जी कैसे मना करते, अंग्रेज को ऐसे भी वो मना नहीं करते थे जल्दी, ठीक है, अंग्रेजों के खिलाफ जल्दी वो नहीं आते थे, बहुत शांतिपूर्वक दिमाग से काम करते थे। तो उनके डिनर में वो चले गए। डिनर में वो दरोगा जो था दिमाग लगाया था कि इनको जहर खिला के मार दिया जाएगा।
जहर जो खाना बनाने वाला बावर्ची था उसका नाम था बतख मियाँ, ठीक है। बतख मियाँ जो थे उनको उनको उनसे क्या हुआ कि अंग्रेज बोला, अंग्रेज अंग्रेज अपने एक चेला से उनके खाना में जहर मिलवा दिया। किनके खाना में? गांधी जी के, धीरे से। और बतख मियाँ से बोला कि खाना ले जाके गांधी जी को दे दो। इस बात की खबर ये बतख मियाँ को लग गई। बतख मियाँ अब अंग्रेजों के सामने कैसे बताते कि इसमें जहर है, है ना। उनको डर था कि भाई साहब अगर नहीं अगर डाला होगा सब तो हमको तो मार देगा सब। तो अब वो सोचे कैसे बताएं। जब वो खाना रखने आए तो रखने आए तो उस वहाँ राजेंद्र बाबू बैठे हुए थे, गांधी जी बैठे हुए थे। बतख मियाँ जब खाना रखने आए ना तो राजेंद्र बाबू के कान में धीरे से बोल दिए कि मैं जहर बाटे, खनवा में का बा, खनवा में जहर बाटे। अब अंग्रेज तो भोजपुरी भाषा पूरी तरह से समझा नहीं, और दूसरी बात कि धीरे से बोले तो कोई उतना ध्यान नहीं दिया। लेकिन राजेंद्र बाबू ठहरे बिहारी बाबू, है ना, उनको तो तुरंत भाषा समझ आ गया। कोई नहीं होता कि कोई दूसरा भाषा में बोलता तो बोलता आए कोची बोले हैं, अभी आए करते रहता तो अगला समझ गया, जो लोकलिया है तो समझ ही जाएगा। तो राजेंद्र बाबू जब तुरंत पकड़ लिए, जैसे कान में बोले कि मैं जहर बाटे कह दिया ना खाएंगे, बस तुरंत पकड़ गए। अब वो समझ गया। अब राजेंद्र बाबू रिएक्ट कैसे करते बहुत तेज़ी से, है ना। अब दिमाग लगा क्या किए, खनवा को धीरे से उल्टा दिए, खनवा क्या किए धीरे से उल्टा दिया, कह दिया जा गलती से गिर गया है। अब थोड़ी दूर पर वहाँ पे एक बिल्ली बैठी हुई थी, बिल्ली जो है उस खाना को खाने लगी और खाने का लगी, बिहारिये बाबू बिल्लिया को बुलाए, आओ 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 खा ले। वो प्रूफ दिखाना चाहते थे अंग्रेज को कि इसमें सच में है कि नहीं, वो जानना भी चाहते थे। तो बिलैया को धीरे से फुसला के बुला ली और खिया दिया। बिलैया गई मर, बिलाई गई मर। अब देखा हल्ला हो गया कि भाई साहब ये तो गांधी जी को जहर खिया रहा था। तो अब दुर्गा कैसे कहता कि हम ये मिलवाए हैं। अब बोला कौन बनाया था खाना रे, बतख मियाँ पकड़ा सब, पकड़ के फांसी पर लटका दिया सब। ले बेचारा बतख मियाँ बचाने के चक्कर में उनको बतख के बिरयानी बना दिया सब, ठीक है, समझे ना। तो बेचारे बचाए, गांधी जी को बचाए, लेकिन उनको मार दिया गया। तो ये चीज़ें, और ये चीज़ें मैं कहानी क्यों सुनाया हूँ, बीपीएससी में क्वेश्चन पूछा हुआ है, याद रखिएगा, बीपीएससी में क्वेश्चन पूछा हुआ था कि जहर देने की कोशिश किया गया था जिसमें किसने गांधी जी को मदद किया था, तो बतख मियाँ मदद किए हुए थे, गांधी जी के जान बचाए हुए थे, बिहार में आए हुए थे तब गांधी जी, ठीक है। ये क्वेश्चन बीपीएससी में पूछा हुआ है, याद रखिएगा, क्वेश्चन दिखा दूंगा आप लोगों को, इसीलिए कहानी मैं सुनाया। तो चंपारण में जब पहुँचे, कब पहुँचे हैं, तो चंपारण उन्नीस सौ सत्रह में जो आंदोलन करते हैं तो उन्नीस सौ चंपारण का उन्नीस सौ सत्रह का आंदोलन कहा जाता है। फिर उसके बाद खेड़ा में जाते हैं उन्नीस सौ अठारह में, अहमदाबाद में जाते हैं, और ये जगह जगह पर जाके ये आंदोलन करते हैं गांधी जी। इसको बहुत डिटेल में समझाने की मैं कोशिश किया हूँ, आगे आ जाइए। नटेल कांग्रेस आप लोग को हो गया, यहाँ पर समझिए उन्नीस सौ अठारह में अहमदाबाद वाला समझ आ ही गया आप लोगों को। उसके बाद उन्नीस सौ लेकर उन्नीस सौ उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ बाईस के बीच में गांधी जी जो है अब आंदोलन को विस्तार रूप से करना चाहते थे। एक्चुअल में क्या था ना, थोड़ा थोड़ा जगह जगह आंदोलन कर लेते, चंपारण में, खेड़ा में, अहमदाबाद में। अब वो सोच रहे थे ना कि अब आंदोलन को पूरे भारत लेवल में किया जाए, दिमाग लगा रहे थे कि क्या किया जाए, क्या किया जाए। तभी घटना होती है जालियांवाला बाग हत्याकांड और दूसरी घटना होती है खिलाफत आंदोलन। ये दो घटनाओं ने गांधी जी को दिमाग खोल दिया कि अब जो आंदोलन है भारत के बड़े स्तर पर किया जाएगा, जिसकी वजह से वो असहयोग आंदोलन शुरू करेंगे। अब दोनों घटनाओं को पहले समझ लेते हैं। पहली घटना थी जालियांवाला बाग हत्याकांड, जिसको रौलट सत्याग्रह कहा गया। अब ये अंग्रेज क्या किया सब ना, अब अंग्रेज देखा सब कि बंगाल विभाजन कर दिए, सांप्रदायिक दंगा कर दिए, फिर भी ये 1916 में एनी बेसेंट की वजह से, एनी बेसेंट की वजह से गरम दल, नरम दल, मुस्लिम लीग सब मिल गया लो, यानी फिर हिंदू मुस्लिम से एक, एक हो गया लो। फिर अंग्रेज कहा से ये चोटा रहे, इतना मेहनत किए लो, इतना साम दाम दंड फिर लगा लो, फिर तुम लोग एक हो गया लो, फिर हमको मारेगा सब। फिर अंग्रेज क्या किए कि नया कानून लेके आया, रॉलेट एक्ट। इस कानून के तहत किसी को भी शक के आधार पर पकड़ के जेल में डाल देना था, ठीक है। कोई भी साथ में घूम नहीं सकता, मीटिंग नहीं कर सकता, कहीं भी जा नहीं सकता, कोई किसी भी तरह का आंदोलन नहीं कर सकता, कोई भी कानून हो उसका विरोध नहीं कर सकता। मतलब क्या, आप सरकार के खिलाफ तनको मत बोलिए, ठीक है। इस कानून के बहुत लोगों ने बुराइयां किया, बहुत लोगों ने बोला, गांधी जी तो बोले ये हमारे लिए अपमान के समान है ये कानून, ठीक है, अपमान की तरह है। गांधी जी यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है कि अपमान का याचना है, ठीक है। अब इसके लिए 6 अप्रैल उन्नीस सौ, उन्नीस सौ नौ ईस्वी, उन्नीस सौ नौ में गांधी जी बोलते हैं कि अपमान दिवस हम लोग मनाएंगे लोग, कि ये एक, एक गंदा कानून के लिए, एक अंधा कानून के लिए, एक हमारे लिए ज़बरदस्ती थोपा गया कानून के लिए हम लोग अपमान दिवस मनाएंगे लोग 6 अप्रैल 1919 को। तो अपमान दिवस मनाया गया, ठीक है। इसको काले कानून, शैतान की करतूत, ये सब बोले गांधी जी, ठीक है। बहुत सारे नेताओं ने बोला। और 6 अप्रैल को इन्होंने क्या मनाया गया, तो क्वेश्चन पूछेगा अपमान दिवस कब मनाया गया या किसके किसके विरुद्ध मनाया गया, तो रॉलेट एक्ट कानून के विरुद्ध में 6 अप्रैल 1919 ईस्वी को अपमान दिवस मनाया गया था, ठीक है। आगे आते हैं लोग, यहाँ देखेंगे तो नाइटहुड, एक नाइटहुड की उपाधि मिली हुई थी। नाइटहुड होता होता है ना, मतलब कि ब्रिटिश के राजा या रानी के तरफ से किसी भी व्यक्ति को अप्रतिम व्यक्तिगत सफलताओं या जन सेवा के लिए दिया जाता है। तो नाइटहुड की उपाधि दिया जाता है, मतलब बहुत ज़्यादा सेवा करने की वजह से, लोगों की जनसेवा करने के लिए या ना गुड पर्सनैलिटी बिहेवियर अच्छा होने की वजह से रानी महारानी जो थी, जो ब्रिटेन की थी, वो भारतीय लोगों को या किसी भी लोगों को नाइटहुड की उपाधि देती थी। जिन्हें मिला हुआ था कौन थे, रविन्द्रनाथ टैगोर, उन्हें नाइटहुड की उपाधि मिला था। वो बाद में त्याग देंगे, क्यों त्यागेंगे, क्योंकि रॉलेट एक्ट की जो, जो घटना हुई थी 13 अप्रैल वाली, उसकी वजह से। 6 अप्रैल की कहानी समझ आए, 6 अप्रैल को अपमान दिवस मनाया गया। 9 अप्रैल को क्या किया गया, 9 अप्रैल को सफीदुन किचलू और सत्यपाल मलिक और सफीदुन दोनों जो नेता थे वो क्या किए, इसके खिलाफ हड़ताल शुरू कर दिए कि ये कानून जो है वापस लो अंग्रेज, ये सब बेकार कानून हमारे यहाँ नहीं चलेगा। क्या किया सब अंग्रेजों ने, इन दोनों नेता को पकड़ के जेल में डाल दिया। ये पंजाब के नेता थे, पंजाब के लोग काफ़ी ज़्यादा इनको मानते थे। पंजाब के लोग बोले क्या कि, कि अंग्रेज से कि तुम भाई गलती कर दिए। अब पंजाब के लोग जो थे वो क्या किए, वो लोग जाके एक जगह, एक पार्क में, जिस पार्क का नाम था जालियांवाला बाग, वहाँ पे जाके शांतिपूर्ण ढंग से मीटिंग करना शुरू कर दिए। क्या करने लगे, मीटिंग करना शुरू कर दिए, इस, इसलिए ताकि अंग्रेज से कहा जा सके कि हमारे दोनों नेता को जो पकड़े हो उनको छोड़ दो, उनको कोई गलती नहीं है। तो वो घटना कब हो रही है, 13 अप्रैल को मीटिंग कर रहे हैं। कब कर रहे हैं, 13 अप्रैल को मीटिंग कर रहे हैं। दिन था बैसाखी, 13 अप्रैल का, 13 अप्रैल अमृतसर में, अमृतसर जगह था, बाग था जालियांवाला बाग, वहाँ पहुँचता है जनरल डायर द्वारा। जनरल डायर पहुँचता है और क्या करता है, जलियांवाला बाग में हत्याकांड यानी जलियांवाला बाग में गोलियां चलाना शुरू कर देता है। और उस बगीचा में एक तरफ मात्र रास्ता था निकलने का और यहीं पर पुलिस आकर खड़ा होता है और चारों तरफ से दीवार घिरा हुआ था और अंधाधुंध गोली चलाता है, पूरे लोगों को लहू लुहान कर देता है, खून से मार देता है, पूरे लोगों की हत्या कर देता है। उसके बाद रविन्द्रनाथ टैगोर जो थे नाइटहुड की उपाधि लौटा दी। इस बात को याद रखिए, डेट बाई डेट याद रखिए, छः अप्रैल, नौ अप्रैल, तेरह अप्रैल, तीनों घटना को आप रिलेट करके पढ़िएगा तब बातें समझ आएगी। अब उसी बीच में क्या हो रहा है कि खिलाफत आंदोलन हो रहा, असहयोग आंदोलन, ये चीज़ें सीक्वेंस में पढ़ते हैं तो बड़ा मज़ा आता है समझने में। हमारे पास वो सोर्स नहीं है कि, कि चीज़ों को आप लोग लाइव सामने दिखा के पढ़ो, नहीं तो ये सामने फेस टू फेस दिखता है ना तो और चीज़ें बहुत बेहतरीन तरीके से समझाता हूँ, ठीक है। यहाँ तो बहुत सारी चीज़ें मैं मिस कर देता हूँ, जैसे ऐसा लगता है ना कभी कभी बताते बताते कि सामने दिख रहा है, है ना, तो वैसे मैं रिएक्ट करने लगता हूँ, फिर समझ आता है कि नहीं यहाँ तो पीडीएफ से पढ़ा रहा है कि नहीं। तो अगर ऐसे होता ना तो वो चीज़ों को मैं बहुत बेहतरीन तरीके से समझा समझा पाता। खैर कोई दिक्कत नहीं, अभी तो समय कम है, मैं इसको शुरू करूंगा नेक्स्ट टाइम कभी भी तो बहुत डिटेल से समझाऊंगा, बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ाने करूंगा, ठीक है। वो आएगा समय, जब भी आएगा वो समय आएगा, उस चीज़ों को है ना आप लोगों को बहुत बेहतरीन पढ़ाया जाएगा। अब आइए खिलाफत आंदोलन को समझते हैं। खिलाफत आंदोलन क्या है? खिलाफत आंदोलन में एक्चुअली में क्या था, ये तुर्की के खलीफा थे। तुर्की के खलीफा, देखो मुसलमानों में सबसे बड़ा पोस्ट होता, पोस्ट होता था, सबसे बड़ा पद होता था वो खलीफा का पद होता था, ठीक है। किसका पद होता था? खलीफा का पद होता था। और इस खलीफा के पद में सबसे बड़े जो थे, एक मिनट रुक जाइए, ठीक है आइए, हाँ ओके। तो हम लोग आते हैं लोग अपने टॉपिक पर। तो क्या था, हम लोग पढ़ रहे थे लोग खिलाफत आंदोलन पढ़ रहे थे लोग। खिलाफत आंदोलन में वही बोला कि तुर्की के जो तुर्की के जो सबसे बड़े मुस्लिमों का सबसे बड़ा पोस्ट होता था उनके खलीफा कहा जाता था। और वो खलीफा का जो पोस्ट था, वो खलीफा का पोस्ट में है ना, उनको उस पोस्ट को अंग्रेजों ने बड़ी चालाकी के साथ उसको ख़त्म करने की कोशिश किया, क्योंकि अंग्रेज जानते थे कि देखो मुस्लिम अगर मुस्लिम अगर एक नेता रहेगा ना पूरी दुनिया में एक नेता रहेगा तो मुस्लिम पूरी दुनिया में संगठित रहेंगे और ये खतरनाक हो जाएंगे ईसाइयों के लिए या किसी के लिए भी हो तो ठीक है। तो वो सोचते थे कि मुस्लिम एकजुट ना रहे, इसके लिए खलीफा का पोस्ट ही हटा जाए, क्योंकि देखो खलीफा रहता तो आज भी खलीफा बोलता तो पूरे मुसलमान एकजुट हो जाता, ठीक है। इसीलिए अंग्रेज जो ईसाई जो थे ना, अंग्रेज लोग बहुत खतरनाक दिमाग वाले होते हैं, बहुत दूरदर्शी, दूर तक सोच लेते हैं, इसलिए खलीफा का पोस्ट हटा दिया लोग, है ना, जो कि तुर्की में था। तो जब खलीफा का पोस्ट हटाया गया तो पूरी दुनिया के मुसलमान जो है इसके खिलाफ आंदोलन शुरू शुरू कर दिए। तो भारत में भी मुसलमानों ने रिएक्ट करना शुरू किया, तो भारत के जो मुसलमान थे इन्होंने भी हल्ला करना शुरू किया। तो ये जो घटना हो रही थी उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ उन्नीस के लास्ट में, उन्नीस सौ बीस की शुरुआत में घटना हो रही थी। तो गांधी जी ने देखा मौका, अभी जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था तो भारत के सारे हिंदू मुसलमान भाई गुस्सा थे, ठीक है, क्योंकि नेता तो मुस्लिम भी पकड़ाए हुए थे, मारा भी गया था, हिंदू भाई भी, सिख भाई भी, तो सबको ही गुस्सा था। और यहाँ कुछ मुसलमान जो थे जो अरे चुपचाप दमियों साधे हुए थे, वो भी खिलाफत आंदोलन की वजह से अंग्रेजों के खिलाफ हो चुके थे। इसका मतलब क्या था कि पूरी भारत जो है अंग्रेजों के खिलाफ इस समय भड़की हुई थी। इसका फायदा उठाया गांधी जी और तुरंत क्या किए, शुरू कर दिए असहयोग आंदोलन। यानी गांधी जी क्या कर रहे हैं, ये इसका समर्थन करते रहे, किसका, खिलाफत आंदोलन का। दिमाग लगाया, खिलाफत आंदोलन का समर्थन कर दिए और उन्होंने दिमाग लगाया कि अब स्वराज्य की मांग पर आगे बढ़ा जाए। स्वराज्य मतलब अपना राज्य किया जाए, ठीक है, अपनी राज्य स्थापना किया जाए। और स्वराज्य की मांग के लिए मोतीलाल नेहरू और सी आर दास, गोपाल राजगोपालाचारी, आसफ अली, बहुत सारे बड़े बड़े जो वकील थे, इन्होंने वकालत छोड़ दिया। मतलब गांधी जी मीटिंग किए, मीटिंग के बोले कि ये काम किया जाए, हम लोग अब एक आंदोलन चलाया जाए और इस आंदोलन में दो साल का आंदोलन होगा और दो साल में, महज दो साल में हम भारत को आज़ाद कर देंगे। सबको एक लगा कि गांधी जी तो कोई झूठ थोड़े बोलेंगे, गांधी जी अफ्रीका से लौट के आए हुए, वहाँ इतना बड़ा आंदोलन किए और ये सोच समझ के बोल रहे थे कि मतलब जरूरी करेंगे। सब कोई अपना नौकरी छोड़ दिया। उसमें सुभाष चंद्र बोस थे, वो भी आईसीएस की नौकरी छोड़ दिए, है ना, मतलब अधिकारी थे आईसीएस के, सिविल सेवा के, वो अपना नौकरी छोड़ दिए, बोले कि गांधी जी के संग लग जाते हैं, गांधी जी तो आज़ाद कराइए देंगे, है कि नहीं है। उसके बाद जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू तो नहीं, जवाहरलाल नेहरू तो छोटे थे, मोतीलाल नेहरू, सी आर दास, ये सब बोला जो था ना, सबको वकालत छोड़ दिया और गांधी जी के संग लग गया लोग, है ना। गांधी जी शुरू करते आंदोलन कब, ये आपका 1920 में, 1 अगस्त 1920 से शुरू कर देते असहयोग आंदोलन, और ये आंदोलन शुरू होता है और ये आंदोलन शुरू होके है ना चलते रहता है कंटिन्यू, दो सालों तक चला ना। लेकिन यह आंदोलन का कोई भी जगह जगह इसका हल्ला हुआ, जगह जगह लोगों ने इनका भरपूर सपोर्ट किया, दुनिया भर के सपोर्ट इनको मिला, लेकिन फिर भी फिर भी इनको जो है जो जो सोच लेके चले हुए थे, जो इनकी लक्ष्य थी, वो लक्ष्य पूरा होता नहीं दिख रहा था, ठीक है। उसी बीच में क्या हो रही है उसको समझते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ लिखा होगा तटीय आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में भीतरी भीतरी भागों में शराब की दुकानों पर घेराबंदी की गई। आंध्र प्रदेश में भी सत्याग्रह चलाई गया, ठीक है। आंध्र प्रदेश में गुंटूर जिले में आदिवासी और गरीब किसानों ने वन सत्याग्रह किए। तो जो आंध्र प्रदेश के आदिवासी जिला था वहाँ वन सत्याग्रह हो रहा था और घेराबंदी हो रही थी, शराबों की दुकान पर क्या हो रही थी, घेराबंदी हो रही थी, ठीक है। आगे आते हैं, यहाँ लिखा है कि सिख सिख गुरुद्वारों में धार्मिक के कर्ता धर्ता महंत किसे कहते हैं, तो महंत मतलब होता है, याद रखिए महंत जब भी पूछते हैं कि महंत मतलब क्या होता है, तो महंत मतलब होता है सिख गुरुद्वारा में जो होता है ना, सिख गुरुद्वारा में जो जैसे पंडित जी होते हैं लोग, मौलवी साहब होते हैं लोग, उसी के सिख सिख धर्म में, सिख गुरुद्वारे में जो लोग बैठे रहते हैं, जो ये सारी चीज़ पूजा पाठ या धार्मिक क्रियाओं को पूरा कराते हैं, उन्हें कहते हैं महंत कहा जाता है, ठीक है। अब गैर कानूनी गैर कानूनी बेदखली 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 मतलब गैर कानूनी रूप से मतलब बेदखली करना तो गैर कानूनी हो जाएगा, ठीक है, ज़बरदस्ती का, ठीक है। अब नीचे आएंगे तो जनता का, जनता के महात्मा गांधी जी ने शुरुआती समय में जब जनता के लिए आवाज़ उठाए थे, चंपारण वाला में, चाहे खेड़ा वाला में, चाहे अहमदाबाद में, तो जनता के एक तरह से क्या बन गए थे, मसीहा बन गए थे, ठीक है। गांधी गांधी जी की छवि जो है बहुत ज़बरदस्त हो गई थी। अब यहाँ पर देखेंगे तो ये तस्वीर बनाया गया है, इस तरह तस्वीर में देखिएगा तो गांधी जी के क्या बने हुए, सारथी बने हुए, क्या बने हुए, सारथी बने हुए। यहाँ देखिए तो ये सुभाष चंद्र बोस हैं, सुभाष चंद्र बोस बने, ये जवाहरलाल नेहरू के फोटो दिया गया है, ठीक है, है ना। और उसके बाद से यहाँ पर जो है ये है कौन, तो गांधी जी हैं, सारथी, मतलब सारथी बने हुए, जैसे कि कृष्ण भगवान थे सारथी बने हुए तो अर्जुन को, उसी तरह यहाँ देखेंगे तो लिखा हुआ है गांधी जी की छवि जो है महात्मा गांधी की जनता के में कैसी छवि बन रही थी, तो उनकी छवि क्या बन रही थी, महात्मा गांधी अक्सर एक दैवी शक्ति के रूप में दिखाए जाते थे, ठीक है, दिखाया दिखाया जाता था। इस तस्वीर में कृष्ण के कृष्ण के सारथी बने हुए थे, तस्वीर वह कृष्ण के सारथी मतलब कृष्ण की तरह, एज ए कृष्ण भगवान जी की तरह मुखिया बने हुए थे, सारथी बने हुए थे, ठीक है। जैसे कैसे अब महाभारत आप लोग सुने होंगे लोग, क्योंकि भगवान जी, कृष्ण भगवान जी अर्जुन के सारथी बने हुए थे, उसी तरह ये सारथी बने हुए थे, है ना। तो समझिए कि गांधी जी को इतना बड़ा मतलब दिखाया जाता था, ठीक है। तो याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछेगा कि किसको गांधी जी मतलब किसके, किसको तस्वीरों में कृष्ण के सारथी बनते या कृष्ण जी की तरह सारथी बनते हुए दिखाया जाता था, तो गांधी जी को, ठीक है, याद रखिएगा। आगे जी अगला पेज में आते हैं, यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर देखते हैं 1922 से लेकर उन्नीस सौ उनतीस की घटना है। अब 1922 में जो दो साल तक घटनाएं जो हो रही थी, आंदोलन जो हो रहा था, उस आंदोलन में कोई फायदा दिख नहीं रहा था, कोई लक्ष्य प्राप्त दिख नहीं रहा था। उसी बीच में क्या हो रहा है, पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को एक घटना घटती है। उस घटना का नाम रखा जाता है चौरी चौरा घटना, क्योंकि चौरी चौरा जगह थी। तो गोरखपुर में एक जगह है चौरी चौरा, है ना, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में चौरी चौरे में क्या हुआ कि एक घटना होती है। उस घटना को, उस घटना में क्या हुआ कि बाईस पुलिसकर्मियों को क्या किया गया, जेल के अंदर क्या किया लोग जो, जो उसको बाईस पुलिसकर्मियों को थाना के अंदर ही गेट बंद करके और तेल गिरा के उनको आग लगा के जला दिया लो, ठीक है। ये घटना हुई पाँच फरवरी को। इस घटना की वजह से गांधी जी जो है पूरी तरह से आग बबूला हो गए, क्योंकि उनकी जो आंदोलन जो थी, सारे आंदोलन सत्य अहिंसा पर टिका रहता था, मैंने हिंसा नहीं करना, ठीक है। जहां ये सुने कि बाईस पुलिसकर्मी को हिंसा हो गया, बाईस पुलिसकर्मी को मार दिया गया है, इन्होंने क्या किया, आनंद ना फाना नहीं देख, ना देखे ना सुने, तुरंत क्या किया, बोले कि हम जो अपनी असहयोग आंदोलन जो है इसको वापस लेते हैं। इस बात से मोतीलाल नेहरू और सी आर दास बड़ी खिसिया, कहे भाई साहब हम तो वकालत छोड़ दिए, अंग्रेजों के खिलाफ हम लोग खड़ा हो गए, और जो सोचे थे लोग कि देश आज़ाद हो जाएगा, ये तो क्या किए कि बीचे में से भगा दिए, करेंगे हटाइए ना कि असहयोग आंदोलन वापस लीजिए। अब सबको लगा दिमाग खराब हो गया, सब बोले लगे भाई साहब घटना हुई है अगर गोरखपुर में तो पूरी इंडिया में क्यों उसको बंद कीजिएगा, गोरखपुर में आंदोलन को बंद कर दीजिए, गोरखपुर में कोई आंदोलन नहीं होगा। तो लेकिन गांधी जी को तो भाई साहब किसी तरह बहाना चाहिए था अपने आंदोलन को बंद करने के लिए, क्योंकि उनका उनको लक्ष्य दिख नहीं रहा था, तो वो ज़बरदस्ती क्या किए, बंद कर दिए। और बारह फरवरी को, बारह फरवरी को उन्नीस सौ बाईस ईस्वी को अपने आंदोलन वापस ले लिए, कहें कि हम असहयोग आंदोलन को स्थगित करते हैं, बंद हो गया असहयोग आंदोलन। और उसके बाद इनको पकड़ लिया गया और पकड़ के इनको ले जाकर जेल में डाल दिया गया अंग्रेजों द्वारा, क्योंकि अंग्रेज बोले कि भाई आप ही की वजह से ये बाईस पुलिसकर्मी को मारा गया, क्योंकि ना आंदोलन शुरू करते ना मारा जाता, तो इनको पकड़ के जेल में डाल दिया, छः वर्षों के लिए वहाँ पर जेल में डाल दिया गया। यानी बाईस में पकड़ा है, इनको निकलना कब था, बाईस से छः वर्ष देखेंगे तो अट्ठाईस में इनको निकलना था, लेकिन चौबीस में भाग आएंगे, दूसरे साल में भाग आएंगे। कैसे आएंगे उसको बताऊंगा आगे, यहाँ समझिए। अब यहाँ देखिएगा तो लिखा हुआ क्या, राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ, यहाँ लिखा हुआ राष्ट्रीय स्वयं संघ संघ यानी होता है आर एस एस। तो आर एस की स्थापना किसने किया था, याद रखिएगा सत्ताईस सितंबर उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी में, है ना, हेडगेवार ने किया था। इसकी स्थापना किसने किया था, हाँ तो हेडगेवार ने किए थे। बस इतना याद रखिए कि हेडगेवार ने किए थे कब, तो आर एस एस के जो हेड थे वो हेडगेवार थे। कब कर रहे हैं स्थापना, सत्ताईस सितंबर उन्नीस सौ पच्चीस। और ये क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि अमूमन अब के राजनीति में आर एस एस आर एस एस नाम बहुत बार सुनते होंगे, संघ के हैं तो आर एस एस के हैं, जो भी है, है ना, जहाँ से भी है, तो वो किस पे आरोप प्रत्यारोप लगता है वो सब मैटर के छोड़िए। पहली बात यहाँ मुद्दा समझिए कि करंट में ये मुद्दा चलती रहती है, ये वर्ड सुनने मिलते रहता है, तो क्वेश्चन आ भी सकता है। तो आरएसएस की स्थापना किसने किया था, तो हेडगेवार ने किया था सत्ताईस सितंबर उन्नीस सौ पच्चीस को, याद रखिएगा, ठीक है। आरएसएस की। यहाँ लिखा भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किसने किया था, कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना की थी एम एन राय ने छब्बीस दिसंबर उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी को कानपुर में इसकी स्थापना कर रहे हैं एम एन राय द्वारा। तो एम एन द्वारा, एम एन द्वारा कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना हो रही है और आरएसएस का स्थापना जो है हेडगेवार द्वारा करी है। तो हेडगेवार आरएसएस की स्थापना कर रही है, 27 सितंबर 1925 ईस्वी को, और 1925 में ही सितंबर के बाद दिसंबर में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना हो रही है 26 दिसंबर 1925 में, ठीक है। दोनों 1925 में हो रहा है, पहले हो रहा है, पहले स्थापना हो रहा है आरएसएस का, उसके बाद दिसंबर में, पहले सितंबर में हुआ आरएसएस का और दिसंबर में हुआ किसका, ये कम्युनिस्ट पार्टी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का स्थापना हो रही है, दोनों पार्टी की स्थापना होगी। यहाँ देखेंगे तो स्वतंत्रता आंदोलन में सी, सी आर दास यानी चित्तरंजन दास एक मुख्य नेता थे, वो पूर्वी बंगाल के वकील भी थे। अब ये यहाँ वकालत जो छोड़ दिए थे सी आर दास, मैं बोला कि मोतीलाल नेहरू और ये वकालत छोड़ दिए, तो इसमें सी आर दास जो थे वो कहाँ के वकील थे, तो पूर्वी बंगाल के, याद रखिएगा पूर्वी बंगाल के वकील थे, कौन थे, सी आर दास वकील थे, ठीक है। हम नीचे आते हैं, है ना, नीचे समझते हैं। यहाँ पर देखिएगा तो साइमन कमीशन को, जब साइमन कमीशन जो है इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ सत्ताईस में हुई थी, याद रखिएगा साइमन कमीशन की स्थापना उन्नीस सौ सत्ताईस में हुई थी। और ये भारत में जब आया तो भारत में इसकी वापस साइमन गो बैक का नारा जो है बड़ी बड़ी तेजी से बुलंद हुआ था, साइमन गो बैक का नारा, ठीक है, याद रखिएगा। आगे चलते हैं। कभी कभार क्वेश्चन पूछ देता है कि साइमन गो बैक का नारा किसने दिया था, तो याद रखिएगा यूसुफ मेहर अली ने। किसने दिया था, यूसुफ मेहर अली। और इनका ये जो नारा जो है काफ़ी पूछ रहा है, चाहे इनकलाब का हो, चाहे सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा हो, है ना, तो ये सब सरपरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है ताकत ये कितने बाजू है कातिल में है, तो ये सारी चीज़ें एट क्लास में दी हुई है, वहाँ पर मैं आप सभी को बताया हूँ, बहुत डिटेल में समझाया हूँ कि कौन सा नारा किसने दिया था, ठीक है। तो ये भी ये भी याद रखिएगा साइमन गो बैक का नारा दिए थे यूसुफ मेहर अली जी दिए थे, ठीक है ना। मोस्टली जितने भी नारा इस तरह का नारा जो मियाँ लोग दिए हुए थे उनका नाम याद रखिएगा, क्योंकि इस बार एक बार क्वेश्चन पूछा हुआ था बीपीएससी में, आप सभी जानते हैं। तो साइमन गो बैक का नारा यूसुफ मेहर अली उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में साइमन की साइमन का गठन हो रहा है जो कि भारत में पहुँचता है। और साइमन कमीशन की काहे भाई आलोचना हो रहा था या काहे लोग इसका विरोध कर रहे थे, तो एक्चुअली में क्या होता है ना, जो जलियांवाला हत्याकांड हुआ था उस हत्याकांड में इस जांच करने पहुंच रहा था, यूरोपीय टीम भारत में पहुंच रहा जांच करने के लिए, और उसमें पूरे के पूरे साइमन कमीशन में सारे सात लोग थे और सातों सातों अध्यक्ष थे, जिसका सॉरी सातों के सातों जो अंग्रेज थे और उसका अध्यक्ष था सर जॉन साइमन, उसी के नाम पर तो साइमन कमीशन रखा गया। अब बताओ अंग्रेज आके भारत में भारतीय घटनाओं को रिपोर्ट कर रहे हैं तो वो कभी भी सही निष्पक्ष रूप से रिपोर्ट देंगे? नहीं देंगे, क्योंकि उसमें भारतीय भी सदस्य होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, कम से कम दो तीन को होना चाहिए, कम से कम आधा जरूर होना चाहिए, सात को था तो कम से कम तीनों को रखना चाहिए, एक को नहीं था लो, सब अंग्रेज था लो, तो क्या कि रिपोर्ट सही देगा लो, इसीलिए इसका विरोध हुआ कि तुम लोग आके कच्ची रिपोर्ट देगा लो, तुम यहाँ से वापस जाओ। तो ये साइमन कमीशन का बहिष्कार पूरी तरह से पूर्ण रूप से किया गया। उसी बीच में मोतीलाल नेहरू पहुंचते हैं अंग्रेजों के पास और बोलते हैं कि हमको स्वराज्य चाहिए, हमें स्वराज्य की अनुमति दीजिए। तो मोतीलाल नेहरू एक पेपर लेके जाते हैं और वो पेपर लेके अपनी मतलब एक अपना संविधान बना के छोटा मोटा और ले जाकर देते हैं अंग्रेजों को। अंग्रेज क्या किया, उनके मुंह पर फेंक दिया पेपर, क्या भगले कि नहीं यहाँ से, तुमको स्वराज्य का नहीं दिया जाएगा। इस बात की घटना जब जवाहरलाल नेहरू को पता चलती है तो उनको भाई उनके पिताजी का भाई उनके उनके साथ नाफरमानी किया गया, तो पिताजी के साथ इस तरह का बदसलूकी किया गया, तो जाहिर सी बात मानेंगे तो थोड़ी मोतीलाल नेहरू। मोतीलाल नेहरू गुस्सा गए और बोले कि अब हमें स्वराज्य नहीं चाहिए, अब क्या चाहिए, तो पूर्ण स्वराज्य चाहिए। पूर्ण स्वराज्य मतलब पूरा हमारा चाहिए, अंग्रेज भागो यहाँ से। पहले क्या था, पहले बात किया जा रहा था कि भाई साहब तुम भी शासन करो हम शासन करेंगे, दोनों बड़ा मिलकर शासन कराया जाएगा। लेकिन अंग्रेज बोला कि ना थोड़ा तो करने ही नहीं देंगे, और इनकी बेइज्जती कर दिया गया कि इनका जवाहर ये मोतीलाल नेहरू का, जवाहरलाल नेहरू के पिताजी का। तो जवाहरलाल नेहरू बेटा थे उनके, अब वो गुस्सा गए और गुस्सा के बोले अब होगी पूर्ण स्वराज्य की मांग।
इकतीस दिसंबर इकतीस दिसंबर जो लाहौर में कांग्रेस की मीटिंग हो रही है है ना, तो उसी दिन वो लाहौर में जो मीटिंग हुई, कांग्रेस की अध्यक्षता हुई, उसका अध्यक्ष भी बने जवाहरलाल नेहरू। और उसी समय बोले कि अब जो हमें पूर्ण स्वराज्य की मांग है ना रखा जाएगा और पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव वहाँ पर पारित कर दिया गया, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। और उसके बाद जवाहरलाल नेहरू भी जो थे वो जो, जो इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को जो कांग्रेस में इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में जो कांग्रेस की अध्यक्षता हो रही है, डेट के साथ याद रखिएगा, उसमें पूर्ण स्वराज की मांग रख दिया गया जवाहरलाल नेहरू द्वारा। और उसी के बाद से और, और ये जो घटना हो रही थी रावी नदी के तट पर हो रही थी, वहीं पे झंडा भी फहराया गया था। और उसी के बाद से 26 जनवरी 1930 ईस्वी को स्वतंत्रता दिवस, और अगले 26 जनवरी क्या हुआ ना कि 26 जनवरी को रावी नदी के तट पर ये 26 जनवरी एक्चुअली कहाँ गया, 26 जनवरी को, फिर 26 जनवरी को 1930 को, 26 जनवरी 1930 को इन्होंने क्या किया, रावी नदी के तट पर, रावी नदी के तट पर इन्होंने एक झंडा फहराया, स्वतंत्रता का झंडा फहराया। और उस दिन से ये तय किया कि आज से हमारा देश हो गया स्वतंत्र, चाहे अंग्रेज हैं या नहीं है, इनको पीट पाट के हम लोग भगाई देंगे, ठीक है। उसी इसी याद में वो 26 जनवरी को ही संविधान हमारे देश के लागू कराए। 26 जनवरी छब्बीस जनवरी 1950 को संविधान लागू हुआ, क्योंकि छब्बीस नवंबर को ही संविधान बन गया था, लेकिन उसको रुकवाए संविधान को, बोले कि नहीं इसको स्पेशल डेट में लागू किया जाएगा छब्बीस जनवरी को, क्योंकि ये यादगार दिन है, इसी दिन में झंडा फहराया था, जवाहरलाल नेहरू जी की इच्छा थी। तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को देश को संविधान लागू किया गया आज़ादी के बाद, ठीक है। आ गया जी, यहाँ लिखा है कि इनकलाब जिंदाबाद, है ना, तो इनकलाब जिंदाबाद के नारा देते हुए बम फोड़े हुए थे। कौन फोड़े हुए थे? तो किसने फोड़ा हुआ था? भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद, सुखदेव। और क्वेश्चन बोलते हैं कि इनकलाब जिंदाबाद की नारा किसने दिया था, तो क्या बताइए, बताइए आप लोग कमेंट करके बताइए। इसको आठवां क्लास में जो जो पढ़ा रहा था ये इसी क्लास का जो SCERT वाला, तो उसमें आप लोग को डिटेल से बताया हूँ कि इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया, सर पड़ोसी की तमन्ना वाला किसने दिया था, सारे जहाँ से अच्छा किसने दिया था, सबके बारे में डिटेल समझाया था। और ये क्वेश्चन तो आया हुआ था, ठीक है। इनकलाब जिंदाबाद यही तो क्वेश्चन पूछा था एग्जामों में, क्या ये क्वेश्चन नहीं पूछा था कि इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? हाँ, क्या था ऑप्शन बताइए, अगर एग्जाम दिए होंगे तो आप तो बताइए। तीन ऑप्शन था, उस तीन ऑप्शन में से बताइए। भगत सिंह था, चंद्रशेखर आजाद था, एक और ऑप्शन था हसरत मोहानी था, और डी ऑप्शन था, इनमें से एक से अधिक, इनमें से कोई नहीं। चारों में से बताइए ऑप्शन तो चारों बताइए दिए आप लोग को, अगर याद होगा तो बताइए। और दिमाग लगाए होंगे तो पकड़ लिए होंगे, क्योंकि अभी जस्ट थोड़ी देर पहले मैं बोला हूँ कि जितने भी नारा दिए थे सब मुसलमान दिए थे, ठीक है। समझ आ गया होगा, आशा कर रहा हूँ कि चीज़ें समझ आएंगे। अब यहाँ ये भगत सिंह, जिन्होंने भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद, सुखदेव, ये सब मिलकर क्या किए, इन्होंने दिमाग लगा और क्या किया उन्नीस सौ और इन्होंने क्या किया उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में दिल्ली में फिरोज शाह कोटला में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक पार्टी की स्थापना की। क्या किए, हिंदुस्तान रिपब्लिक यानी क्या चीज़ पर स्थापना कर रहे हैं, तो याद रखिएगा H S R A, H S R A Hindustan है ना सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन, ठीक है। इसकी स्थापना कर रहे हैं, कौन कर रहा है, तो चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह और सुखदेव तीनों मिलकर कर रहे हैं। क्वेश्चन पूछा हुआ है एच एस आर ए की स्थापना किसने किया था, तीनों मिले तो भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद और सुखदेव, ठीक है। उसके बाद इसकी स्थापना कर सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी को भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद और राजगुरु ने लाला लाजपत राय को लाठी से मारने वाला, जो लाठी से लाला लाजपत राय को लाठी से मारा था एक्चुअली में सांडर्स, और सांडर्स लाठी से मारने के बाद इनकी मृत्यु हो गई थी। इनसे बदला लेने के लिए सांडर्स को का की हत्या कर दी। कौन हत्या कर दी, ये सब मिलके भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद और सुखदेव, ये सब कोई मिलके क्या किए, सैंडर्स की हत्या कर दी। क्योंकि सैंडर्स कर दिया कि Saunders Simon Simon go back का जो नारा लग रहा था ना, उसमें लाला लाजपत राय भी इस आंदोलन में थे। उसी आंदोलन में लाठी चार्ज हो गया। उस लाठी चार्ज में ये जो सैंडर्स था ना, ये टीका के मैंने जानबूझ कर टीका क्या किया, लाला लाजपत राय जी को इतना मारा लाठी से कि मर गए, ठीक है। कितना इतना लाठी से मारा कि ये मर गया, ठीक है। तो लाली लाला लाजपत राय जो थे वो मरने से पहले बोले थे अंग्रेजों से कि आ, कि मेरी जो आ, मुझे तुम लोग मारा है सब ना, इस बात के बदला भारतीय लेकर रहेंगे और तुम्हारे लिए एक मेरी मौत जो है ना, एक तुम्हारे लिए मतलब ताबूत की आखिरी कील की साबित होगी। ताबूत की आखिरी कील मतलब होता है क्या, जब ये इन लोग को ये लोग मरता है सब ईसाई सब, तो देखते होंगे इन लोग का इस तरह का एक ताबूत रहता है जिसमें इन लोग को दफनाया जाता है, इस तरह का डब्बा रहता है, देखते होंगे यानी इस तरह का डब्बा रहता है, इसमें दफनाया जाता है। तो ताबूत के आखिरी कील मतलब क्या होता है कि आखिरी कील ठोक दिए ना तो उसके बाद उसको निकाल नहीं दिखा सकते चेहरा, जैसे कैसे मैयत का चेहरा नहीं दिखाया जाता मरे हुए लोगों को, तो आखिरी कील ठोका गया यानी अब नहीं दिखाया जा सकता। तो वही बोले लाला लाजपत राय, इनको मारा गया लाठी से, सैंडर्स मारा था, सैंडर्स मार दिया, जिसकी हत्या कौन कर दिए, ये तीनों जो भगत सिंह और राजगुरु और सुखदेव काफ़ी बहुत ज़्यादा मानते थे लाला लाजपत राय को, तो इनकी बदला ले लिया ना। कब बदला लिया तो याद रखिएगा सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी को इन्होंने बदला लिया, सैंडर्स की हत्या कर दी। हत्या करने के बाद इन्होंने अब उसके बाद इन्होंने क्या किया, बम फोड़ा आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को, कहाँ, केंद्रीय विधानसभा में, केंद्रीय विधानसभा में बम फोड़े और वो ऐसा बम था फुसफुसिया बम था, सिर्फ धुआं निकले। और उन्होंने बम फोड़ के उसके बाद उसके बाद एक पर्चा फेंक दिए, उसमें पर्चे पर लिखा था कि बहरों को सुनने के लिए मतलब कुछ हम लोग को पटना धमाका करना जरूरी था, ठीक है। अब जो है ना इनको पकड़ लिया गया, पकड़ के लिए खड़े रह गए, पकड़ लिया गया, इनको थोड़ी लगा था कि हमको ये सब क्या करेगा, सब आगे कुछ भी करेगा, सब इनको पकड़ लिया गया। पकड़ के इन पे वो वाला मुकदमा चला दिया सब, ये बम फेंकने वाला मुकदमा नहीं, क्योंकि बम में तो कुछ नुकसान हुआ ही नहीं था, मुकदमा चलाया सब सैंडर्स की हत्या वाला अंग्रेज, ठीक है। अंग्रेज क्या किया लोग, सैंडर्स की हत्या वाला इन पर मुकदमा चलाया और भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु जी को इनको क्या किया गया, तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी को फांसी पर चढ़ा दिया गया। याद रखिएगा इनको फांसी पर लटका दिया गया कब, तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को। और तेईस मार्च को इसे और याद रखना कि उस समय इनकी उम्र तेईस साल की थी। तेईस मार्च को उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में इनको लटकाया जा रहा है ना, उस समय इनकी उम्र जो थी तेईस साल की थी, ठीक है। कितनी साल की थी, तेईस साल की थी। और उसी समय गांधी जी इरविन से समझौता कर रहे थे, जो कि गोलमेज सम्मेलन हो रहा था उसके लिए। और वो इसी बात का आज भी कंट्रोवर्सी होता है कि काहे नहीं वो आ, आ, मतलब भगत सिंह को छुड़ा लिए, ठीक है। तो अब ये उनकी मर्जी, काहे नहीं छुड़ा, नहीं छुड़ा, बहुत सारे इसमें तथ्य तर्क वितर्क आता है कि छुड़ा सकते थे, कोई कहता नहीं छुड़ा सकते हैं, तो नहीं छुड़ाए छुड़ाए छोड़िए, अब जो बीत गया बीत गया, सो बीत गया, ठीक है। तो तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी को इनको फांसी पर लटकाया जा रहा है, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को, ठीक है, तीनों को लगाया जा रहा है, ठीक है। गुरु जी को सुख, सु, भगत सिंह सुखी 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 गुरु जी के साथ चलेगा, ठीक है। तो भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु तीनों को तेईस दो तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को फांसी पर चढ़ाया गया, जो जब उनकी भगत सिंह की एज थी इकतीस सॉरी तेईस साल की उम्र था। और ये बम फेंके थे कब, आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को। ये क्वेश्चन याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा, इसीलिए मैं बार बार इसको बता रहा हूँ। आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को ये बम फेंकते हैं, किसमें, केंद्रीय विधान परिषद में बम फेंकते हैं। और, और उसके उससे पहले क्या घटना किए थे, सत्रह दिसंबर को, सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी को क्या किए थे, सैंडर्स की हत्या कर दिए थे, ठीक है। सैंडर्स की हत्या क्योंकि बता चुका हूँ। उससे पहले उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में एक उनकी पार्टी बनी थी, जिस पार्टी का नाम था हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन, यानी हिंदू एच यानी हिंदुस्तान सोशलिस्ट यानी Hindustan S H S Hindustan socialist republic association H S R A, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। किस कौन कौन मिलकर किया था, तो भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद और सुखदेव, ये सब, ठीक है। चंद्रशेखर आजाद को बाद में भी पकड़ के उनको भी आ, मतलब गोली चलाया गया है ना, तो मरे नहीं, खुद अपना गोली मार ली। अब ये दांडी मार्च की कहानी समझते हैं, दांडी मार्च में क्या हुआ था, दांडी मार्च में, ठीक है। तो पूर्ण स्वराज्य की जो मांग पर अड़े हुए थे जवाहरलाल नेहरू, उसी बीच में गांधी जी गांधी जी क्या करते हैं, नमक पर नमक पर टैक्स छुड़ाने के लिए इन्होंने क्या किया, 1930 ईस्वी में गांधी जी क्या किए, ऐलान कर दिए कि भाई नमक पर कोई भी अब टैक्स नहीं लगेगा, कोई भी टैक्स नहीं देगा, ठीक है। इन्होंने क्या किया, ये नमक कानून को तोड़ने के लिए, नमक पर टैक्स ना देने के लिए लोगों से आग्रह किए और ये क्या किए, चल दिए नमक कानून को तोड़ने के लिए। कहाँ से कहाँ चलते, तो याद रखिए कि ये साबरमती जहाँ इनका आश्रम था, ये अहमदाबाद के साबरमती नदी के किनारे अपना एक आश्रम बनाया था जिसका नाम था साबरमती आश्रम। वहाँ से ये, और ये किलोमीटर भी पूछता है, 240 किलोमीटर की दूरी तय करते हैं, पैदल चलते हैं। कहाँ जाते हैं, डांडी। डांडी कहाँ भी है, तो गुजरात के जो क्षेत्र है कच्छ वाला में, वो डांडी कहा जाता है, ठीक है। तो वहाँ पहुँचते हैं, साबरमती से पहुँचते हैं कहाँ पे, गुजरात में कितना दूरी तय करके, 240 किलोमीटर की दूरी तय करके ये पहुँचते जाते हैं। वहाँ पर जाके जो मिट्टी होता है उस मिट्टी में से बिखरा हुआ बिखरा हुआ नमक को उठा के नमक कानून को तोड़ देते हैं, ठीक है, गांधी जी, ठीक है। और ये पहुँचते कब है, छः अप्रैल को। चले कब थे, चौबीस मार्च को, चौबीस मार्च को चले थे और पहुँचते छः अप्रैल को, ठीक है। छः अप्रैल को पहुंच के वहाँ पर नमक कानून तोड़ दिए। टोटल कितना दिन लगा इनको जाने में, ना चौबीस मार्च नहीं, छः अप्रैल, ये ये बारह मार्च को गए थे, सॉरी बारह मार्च से गए थे और छः अप्रैल को पहुंचे थे। टोटल लगा था चौबीस दिन लगा था, वो चौबीस मार्च नहीं, बारह मार्च से शुरू किए थे जाना और छः छः अप्रैल को पहुंचे थे। टोटल दिन लगा था इनको चौबीस दिन। और ये क्वेश्चन पूछा हुआ है बीपीएससी में कि गांधी जी को साबरमती से यानी दांडी मार्च में कुल कितने समय लगता है, सिंपल शायद यही क्वेश्चन था, दांडी मार्च में कितने समय लगा था, चौबीस दिन का समय लगा था। अब मान के चलो क्वेश्चन पूछ दे कि दांडी मार्च में कितना किलोमीटर दूरी तय किया गया गांधी जी द्वारा, दांडी मार्च में गांधी जी द्वारा कितना दूरी तय किया गया था, दो सौ चालीस किलोमीटर दूरी तय किया गया, ठीक है। गांधी जी कहाँ से शुरू किए थे, साबरमती शुरू किए थे। कहाँ पहुंचे, दांडी पहुंचे, ठीक है। कब पहुंचे, तो छः अप्रैल को पहुंचे। कब निकले थे, तो बारह मार्च को निकले हुए थे। कितना दिन लगा, चौबीस दिन लगा। सारी चीज़ को याद रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ लिखा हुआ है कि कर्नाटक की अंबाबाई जो थी उनका विवाह जो है बारह साल की उम्र में कर दिया गया था और बाद में उनकी पत्नी पति जो है मर गए थे और उन, वो खाली ऐसे ही बैठी हुई थी। तो उन्होंने जब इस आंदोलन में गांधी जी से मतलब रिक्वेस्ट किया कि हम भी हमको भी इस आंदोलन में भर्ती किया जाए। गांधी जी शुरुआती समय में महिलाओं को अपने आंदोलन में नहीं लाना चाहते थे, वो महिलाओं को दूर रखते थे। लेकिन सरोजिनी नायडू के आग्रह पर, सरोजिनी नायडू देखेंगे उनके कहने पर इस बात तैयार हो गए और बाकी महिलाओं को भी अपने आंदोलन में बुला लिए। और ये अंबाबाई जो कर्नाटक की थी, तो अंबाबाई कहाँ की थी भैया, तो कर्नाटक की थी, ठीक। तो ये कर्नाटक की जो थी ये भी भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में काफ़ी रूप से सक्रिय रूप से भाग ली और काम की, ठीक है।
आगे आते हैं लोग, काफ़ी वीडियो लंबा हो रहा है, फिर भी अगर इंटरेस्टिंग लग रहा होगा तो हमें लग रहा है कि चीज़ें देखिए मैं इस तरह पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आपको फिर दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़े, ठीक है। अब नीचे यहाँ देखिएगा तो 1935 ईस्वी में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो प्रांतीय स्वायत्तता का प्रावधान दिया, देखिए 1935 वाला तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि 1935 में जो भारत सरकार अधिनियम आया अंग्रेजों द्वारा, उस अधिनियम को तो उस संविधान के अंदर काफ़ी जगह दिया गया जिसमें जिसने भी उसमें कानून बनाया गया था, क्योंकि इतना ज़्यादा आंदोलन हो चुका था ना कि अब भारत में अंग्रेजों ने कुछ हद तक सुधार के कानून को भेजा, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में प्रांतीय विधायकों के लिए चुनाव कराएंगे, मतलब अब वो लोग मान गए कि अब अपना प्रांत रूप में अपना अपना विधायक चुन, मतलब अब क्षेत्रीय लेवल पर आप युद्ध अपना क्या बोलते हैं उसको, नेता चुन लीजिए या राजनीति कीजिए। जैसे मोतीलाल नेहरू पहले बोले थे ना, स्वराज्य की मांग किए थे कि हम क्षेत्रीय लेवल में हम अपना काम करना चाहते हैं या राजनीति करना चाहते हैं, तो अब अंग्रेजों ने दे दिया उन्नीस सौ पैंतीस के भारतीय राष्ट्रीय जो ये भारत सरकार अधिनियम जो कानून आया उसके तहत, ठीक है। अब अब जो ग्यारह में से इलेक्शन हुआ था, ग्यारह में से कांग्रेस की सरकार जो है, ग्यारह में ग्यारह जगह इलेक्शन हुआ था, ग्यारह जगह में से सात जगह कांग्रेस का सरकार बना, ठीक है ना। उसके बाद से दो साल बाद दो साल बाद जो उसी दो साल बाद जो है क्या हो रही है, दूसरा विश्व युद्ध शुरू हो जा रहा है। दूसरा विश्व युद्ध शुरू हो रहा है ना, तो इस बार फिर से इस बार क्या किया जा रहा है, भारत के सैनिकों को ले जाने के लिए बात कही जा रही है कि दूसरे विश्व युद्ध में चलिए लड़ने के लिए। पहले विश्व युद्ध में भारत के सैनिकों को ले गया गया था या भारत के आदमियों को लेकर गया गया था लोग अंग्रेजों द्वारा। प्रथम विश्व युद्ध में तो खुद गांधी जी ही लेके भेज रहे थे, भारतीय को भेज रहे थे कि जाओ जाओ संग संग लड़ने जाओ। प्रथम विश्व युद्ध में तो गांधी जी को बुलाया जाता था कि भर्ती करने वाला सर सार्जेंट है ना, क्योंकि अपने भारतीय सैनिकों को खूब भेज देते कि जो अंग्रेज के संग जाओ सब, तुम लोग भी जाके विश्व युद्ध में लड़ो सब, समझ ना। लेकिन प्रथम विश्व युद्ध में भेजा गया था, उस समय गांधी जी ने वादा किया था अंग्रेजों की आप लोग सपोर्ट कीजिए, बाद में आप लोग को हम मतलब बहुत कुछ देंगे, और देने के बजाय जलियांवाला बाग हत्याकांड दे दिया सब, ठीक है। तो दूसरे विश्व युद्ध में फिर अंग्रेज आया सब, क्योंकि दूसरा विश्व युद्ध हुआ तो फिर मांगने आया सब, क्योंकि भारत के पास जनसंख्या ज़्यादा थी, भारत के सैनिक को वेल ट्रेंड कर चुका था लो ये अंग्रेज तो आया चलो फिर से कि दूसरे विश्व युद्ध में हम लोग के साथ चलो, है ना। तो गांधी जी और ये सब मना कर दिया, नहीं जाएगा सब, पिछला विश्व युद्ध में गए थे तुम लोग चट्टा सब, उसके बदले हम लोग आकर फिर हम लोग को भी मारा सब, तो दूसरे विश्व युद्ध में नहीं गए, मना कर दिए। नहीं माना सब अंग्रेज, तो कांग्रेस क्या किया, अपना जो है राजनीति त्याग दिया, बोला कि हम जो जीते हुए हैं सात क्षेत्र में वहाँ से हम अपना वापस ले लेते हैं, राजनीति नहीं करेंगे, ठीक है। मतलब कि जो क्षेत्रीय विधान में विधानसभाओं में जहाँ इलेक्शन में जीत कर कांग्रेस पहुंची थी वो वहाँ पर छोड़ना शुरू कर दिया और फिर से आंदोलन में उतर गई, ठीक है। इसमें क्या हुआ ना, इसमें हालांकि किताब में पता नहीं दिया हुआ कि नहीं दिया हुआ, इसमें क्या हुआ ना कि जो मुस्लिम लीग था ना, वो मुस्लिम लीग बोला कि बहुत अच्छा हुआ कांग्रेस छोड़ दिया, तो क्या कि बहुत अच्छा हुआ क्योंकि मुस्लिम लीग हार गया था, है ना, बहुत बुरी तरह से उसकी हार हुई थी। यहाँ आइएगा तो यहाँ पर देखिएगा तो लिखा हुआ कि महात्मा गांधी के साथ सरोजिनी नायडू जी थी। सरोजिनी नायडू सरोजिनी नायडू उन्नीस सौ इकतीस में का समय का ये तस्वीर है, ये तस्वीर सरोजिनी नायडू जी हैं और महात्मा गांधी है, देख सकते हैं। यहाँ लिखा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के पद पर पहुंचने वाली प्रथम महिला जो थी, मतलब भारतीय महिला, वो महिला भारतीय महिला जो कि कांग्रेस की अध्यक्षता की, वो 1925 में की कानपुर के अधिवेशन में। याद रखिए कानपुर के अधिवेशन में 1925 में हो रहा है कानपुर में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता कर रही हैं भारतीय जो हिंदू थी, हिंदू मुस्लिम नहीं, भारतीय महिला जो थी वो थी सरोजिनी नायडू, ठीक है। और पूछता कि पहली महिला, तो पहली महिला उन्नीस सौ सत्रह में ही कर चुकी थी, कौन की थी, एनी बेसेंट, उन्नीस सौ सत्रह में ही कर चुकी थी, याद रखिएगा, ठीक है।
अब जी यहाँ पर यहाँ देखेंगे तो वीर लखन नायक द्वारा, वीर लखन नायक को फांसी दी गई। इसमें जानना क्या है, तो यहाँ पर जानना क्या है कि तीसरे दशक में नवरंगपुर कांग्रेस उड़ीसा के अध्यक्ष थे बाजी मोहम्मद। तो नवरंगपुर कांग्रेस जो उड़ीसा में अध्यक्ष थे, कहाँ कौन थे, तो बाजी मोहम्मद। और बाजी मोहम्मद जो है ये 25 अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को उन्नीस लोगों को नगर नगरंग बंद नवरंगपुर स्थित परमरंदी में हुई पुलिस फायरिंग के मौके पर ही मारे गए। बहुत सारे लोग के बाद में घायल भी हुए, तीन सौ से ज़्यादा लोग घायल हुए, एक हज़ार से ज़्यादा लोग क्या हुए कोरापुटा जिले में इनको जेल में डाल दिया गया। बस इतना ही याद रखिएगा कि नवरंगपुर कांग्रेस में कांग्रेस के जो अध्यक्ष करते हैं वो कौन करते हैं, बाजी मोहम्मद करते हैं, ठीक है। आगे जी, अब प्रांतीय स्वायत्तता, संघ संघ के भीतर रहते हुए प्रांत को तुलनात्मक रूप से स्वतंत्र निर्णय लेने की क्षमता। मतलब क्या कि आप देश के अंदर कोई भी शासन कर रहा है लेकिन राज्य में आप अपना फैसला ले सकते हैं, उसको बोलेंगे प्रांतीय स्वतंत्रता। मैंने प्रांत में आपको छूट है, स्वायत्तता है, ठीक है। इस तरह जी यह भारत छोड़ो आंदोलन मालूम है उन्नीस सौ बयालीस से शुरू हुआ, आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस से भारत छोड़ो आंदोलन का आह्वान शुरू किया गया था, जिसके कारण आठ अगस्त को रात में सौकड़ा को ऑपरेशन जीरो आवर करके अंग्रेज पूरे गढ़ों को पकड़ लिया, पूरे भारतीय नेता लोग को, ठीक है। अब यहाँ वही शुरू किए, गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिए थे, कब दिए थे, तो भारत छोड़ो आंदोलन उन्नीस सौ बयालीस वाला जो हुआ था, ठीक है। अब नीचे आएंगे तो यहाँ लिखा हुआ है उन्नीस सौ तैंतालीस के अंत तक के जो है नब्बे हज़ार को लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया था और एक हज़ार लोगों को मार चुका गया था, ठीक है। यहाँ जो क्वेश्चन है सुभाष चंद्र बोस का है, सुभाष चंद्र बोस जो है उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में जो उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में उन्होंने बिना बताए कलकत्ता छोड़ दिया और जर्मनी के रास्ते वो सिंगापुर पहुंच गए। उन्नीस सौ इकतालीस में कहाँ पहुंच रहे, जर्मनी के रास्ते वो सिंगापुर पहुंच गए, है ना। जर्मनी में ऐसा कहा जाता है कि जर्मनी में जब ये गए थे ना तो वहाँ पे हिटलर से मिले थे और हिटलर को पहचान लिए थे, ठीक है। आज़ाद आज़ाद हिंद फौज की आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कर रहे हैं। याद रखिए कि उन्नीस सौ चालीस में आज़ाद हिंद फौज के फिर वापस लेकर भारत पहुँचते, मतलब उनकी सेना पहुँचती और इम्फाल और कोहिमा में कोहिमा में प्रवेश करके और काफ़ी जगह जगहों पर ये कब्जा कर लेते, इम्फाल मणिपुर है ना। उसके बाद से कोहिमा में पहुँच जाते हैं। यहाँ पे देखेंगे उन्नीस सौ तीस ईस्वी के आखिरी दशक में, आखिरी आखिरी सालों में लीग मुसलमान और हिंदुओं के अलग राष्ट्र की मांग अलग। अब क्वेश्चन पूछेगा कि अलग राष्ट्र की मांग कब उठने लगी थी, है ना, हिंदू मुस्लिम मतलब अलग राष्ट्र बनाने के लिए, तो कब मांग उठने लगी थी, उन्नीस सौ तीस ईस्वी के दशक में उठने लगी थी मांग, ठीक है, उन्नीस सौ तीस के दशक में उठने लगी थी। नीचे आएंगे तो यहाँ देखेंगे मौलाना आज़ाद का, ये इंपॉर्टेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। जो मौलाना आज़ाद थे, जो भारतीय आज़ादी के बाद पहला शिक्षा मंत्री इन्हीं को बनाया गया था, मौलाना आज़ाद को। तो मौलाना आज़ाद जो थे, इनका जन्म जो हुआ था मक्का में हुआ था। और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि कोई एक्सपेक्ट नहीं करेगा कि इनका जन्म जो है मक्का में हुआ था। तो याद रखिए मौलाना आज़ाद जो थे भारत के पहले शिक्षा मंत्री जो बने हुए थे, जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में रहे हुए थे, ठीक है। तो मौलाना आज़ाद को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में अध्यक्ष भी बने हुए थे, सबसे कम सबसे युवा अध्यक्ष इन्हीं को बनाया गया था। लगातार उन्नीस सौ चालीस से लेकर उन्नीस सौ पैंतालीस तक लगभग लगातार चार पाँच सालों तक ये अध्यक्षता करते रह गए। 1940 वाला जो रामगढ़ में जो अध्यक्षता किए थे, यानी बिहार में, रामगढ़ बिहार में ही था पहले, अब झारखंड में चला गया, उसके अध्यक्षता यही किए हुए थे, मौलाना आज़ाद ही किए हुए थे। बहुत कम उम्र के अध्यक्ष यही बने हुए थे, ठीक है। तो इनके जन्म जो हुआ था ना, कहाँ हुआ था? मक्का में हुआ था। इस बात की तरीके इनका जन्म कहाँ हुआ था? मक्का में हुआ था। इनके पिता जो थे बंगाली थे और माँ जो थी अरबी थी। पिता बंगाली, माँ अरबी थी। इनका जन्म कहाँ हुआ था? मक्का यानी अरब में हुआ था। ये याद देखिए, क्वेश्चन खूब पूछ सकता है, ठीक है। उसके बाद लिखा है कि बहायते दिन यानी सभी धर्मों को, सभी धर्मों के बुनियादी एकता के हिमायती थे, सभी धर्मों को मानते थे। देखो एक्चुअली जो सच्चा मुसलमान है वो सभी धर्मों को लेकर ही चलेगा। कुछ कट्टरपंथी लोग हैं जो आजकल चाहे किसी भी धर्म हो, चाहे हिंदू हो मुस्लिम हो, हमारा बहुत सारे लोग हैं कट्टरपंथी मानसिकता के लोग हैं, वही जो है अपनी अपनी बात करेंगे, दूसरों को नकार देंगे या दूसरों की बुराई ज़्यादा करेंगे, ठीक है। अब जिन्ना जो है ना, दो राष्ट्र की जो बात कर रहा था उसके लिए ये विरोध कर रहे थे, घोर विरोधी कर रहे थे, बहुत जिन्ना को समझाए थे कि पगला तुम शांत रहो, ठीक है ना, लेकिन जिन्ना माना नहीं। जिन्ना तो बहुत सारी उसकी कंट्रोवर्सी है, ऐसा सुनने में भी मिलता है कि जिन्ना जो था वो सच्चा मुसलमान भी नहीं था, अंग्रेजों से बहुत ज़्यादा उसकी घनिष्ठता थी और बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें इसमें प्रचलित है, ठीक है, जो भी हो, ठीक है। यहाँ देखेंगे तो दक्षिण में नमक सत्याग्रह जो नेता थे, दक्षिण साइड में नमक सत्याग्रह यानी जो भारत में, पूरे भारत में कर रहे थे गांधी जी, लेकिन साउथ में कौन कर रहे थे तो सी सी राजगोपालाचारी। और सी राजगोपालाचारी को जानते हैं, भारत के पहले स्वतंत्र रूप में भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल इन्हीं को बनाया गया था, ठीक है। तो प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल किसको बनाया गया था? श्री राजगोपालाचारी को बनाया गया था। 1946 में जो अंतरिम सरकार बनी थी उसके सदस्य भी थे और स्वतंत्रता के बाद प्रथम गवर्नर जनरल भी बने थे, ठीक है। लोग इन्हें राजा जी के नाम से जानते हैं। ये हो गया क्वेश्चन मजेदार, है ना। इन्हें लोग क्या बोलते हैं भैया? राजा जी के नाम से जानते हैं। अब भाई यहाँ तक अगर चीज़ें नहीं देखेंगे ना तो बहुत सारी चीज़ें आप मिस कर रहे हो। क्लास लंबा हो रहा है लेकिन चीज़ें मज़ा आ रही है पढ़ के, ठीक है। तो इनको राजा जी के नाम से जाना जाता है किनको भैया? तो श्री राजगोपालाचारी को, राजगोपालाचारी को राजा जी के नाम से जाना जाता है। स्वतंत्रता के बाद पहले भारतीय गवर्नर जनरल बने, ठीक है, और ये अंतरिम सरकार का सदस्य भी थे और ये अपने जो नमक सत्याग्रह जो हो रही थी उस समय ये साउथ से नमक सत्याग्रह में सक्रिय रूप से भाग भी लिए हुए थे या यही सत्याग्रह कर रहे थे। अब ये बारदोली से, गुजरात बारदोली से जो क्या बोलते हैं इनको, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी काफ़ी फेमस थे। तो पटेल साहब जो थे वो गुजरात में बारदोली में कि, कि, किसान महिलाओं की समस्याओं को सुलझाएं, जहां पर इनको सरदार की भी उपाधि दिया गया, ठीक है। उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी में कांग्रेस की अध्यक्षता भी किए थे। तो कांग्रेस की जो मीटिंग हुई थी, अध्यक्षता हुई थी उन्नीस सौ इकतीस वाला जो कराची में हुआ था, उसके अध्यक्ष भी रहे हुए सरदार पटेल जी, ठीक है। अब अजय यहाँ पर देखेंगे, अब यहाँ लिखा हुआ उन्नीस सौ बीस ईस्वी में हिंदू मुस्लिम एकता में जिन्ना ने लखनऊ लखनऊ जो समझौता हुआ था उसमें अहम भूमिका भी निभाया था। मतलब जिन्ना शुरू में ठीक था, पता नहीं जिन्ना को क्या हो गया, जिन पकड़ लिया था, बाद में पूरी तरह से बदल गया। अब यहाँ लिखा है सामान्य निर्वाचन क्षेत्र, सामान्य निर्वाचन क्षेत्र मतलब जहाँ पर इलेक्शन जो सामान्य रूप से होती है। यहाँ लिखा है उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में मुस्लिम लीग संयुक्त प्रांत में कांग्रेस के साथ असेंबली के अवतरण उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में कांग्रेस की ये मुस्लिम लीग की बुरी तरह से हार हुई थी और इस हार को हार इतनी ज़्यादा हुई थी और वो चाहते थे कि कांग्रेस में अपना मिल जाए, विलय कर ले या कांग्रेस के साथ मिल के पार्टी बनाए, ठीक है। कांग्रेस मना कर दिया, कांग्रेस बोला कि बक तोरा संग ना मिलते तू चुट्टा है सब। यहीं से मुस्लिम लीग और कांग्रेस में पूरी तरह से दुश्मनी बढ़ गया कि अब तो हमारा अलग देश चाहिए तो चाहिए, ठीक है। यहीं से मामला और बिगड़ गया, ठीक है। अब यहाँ लिखा है खान अब्दुल गफ्फार खान, इनको सीमांत गांधी कहा जाता है, याद रखिएगा पाकिस्तान में गांधी भी कहा जाता है, यस पाकिस्तान को नहीं सीमांत गांधी बोलेंगे, सीमांत उसी साइड के थे, उत्तर पश्चिम साइड, उत्तर पश्चिम मतलब इस साइड होता है ना, पाकिस्तान की तरफ के ही थे, सीमांत गांधी को कहा जाता है खान अब्दुल गफ्फार खान, ठीक है। और ये पश्तून एरिया के नेता थे पाकिस्तान साइड, पश्तून, आज पश्तून जो है पाकिस्तान में, तो पश्तून के नेता थे कौन, पश्तून के लोग बहुत अच्छे होते हैं ना, अमूमन लोग अच्छे होते हैं पश्तून में, ठीक है। तो पश्तून में क्या थे भैया, तो पश्तून के नेता थे कौन, ये खान अब्दुल गफ्फार खान, ठीक है। बिहार में एक बार आए हुए थे, मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस में पहुँचे हुए थे। जो खान अब्दुल गफ्फार खान को बादशाह बादशाह खान भी कहा जाता था, ठीक है। खुदाई खिदमतगार के संगठन नहीं थे, लाल कुर्ती वाला संगठन इन्हीं का था। क्वेश्चन पूछता है लाल कुर्ती संगठन किसका था, तो ये खान अब्दुल गफ्फार खान का, ना इनको बादशाह को उपाधि दिया गया था, ठीक है। इनको बादशाह खान भी कहा जाता है। खुदाई खिदमतगार की मतलब संगठन की स्थापना यही किए थे। सीमांत गांधी इन्हीं को कहा जाता था। बादशाह खां, बादशाह खां देखेंगे तो बादशाह खां भारत विभाजन के सख्त विरोधी थे, यानी जो ये खान अब्दुल गफ्फार खान थे ये भारत विरोधी के सब कोई विरोध करता था, ऐसा नहीं है कि मुसलमान उसका सपोर्ट करते थे लोग, ठीक है। अब यहाँ देखेंगे तो उन्नीस सौ छियालीस में दोबारा चुनाव हुआ, उस समय पाकिस्तान की मांग कंटिन्यू चलती रही। दूसरा इलेक्शन में भी पाकिस्तान की जो मुस्लिम लीग की बुरी तरह से हार हुई, जिससे हार को सहन नहीं कर रहे और इन्होंने क्या कहा कि अब हमको अलग देश चाहिए, क्योंकि वो जीत नहीं रहा था भारत में, भारत में कोई उनको वोट ही नहीं दे रहा था। कुछ कुछ मुझ मुसलमान थे जो पाकिस्तान चले गए, है ना, वो मुसलमान उतना सपोर्ट नहीं करते थे, ठीक है। और जो पूरा था कट्टर था वो सब गया उनके साथ में, ठीक है। तो सपोर्ट कौन नहीं करता था, इसकी वजह से हारते जा रहा था लोग मुस्लिम लीग, हार मुस्लिम लीग की पूरी तरह से भारत में कोई वैल्यू नहीं रह गया था। अब उन्होंने क्या किया कि अब एक ही उपाय बनता है कि हम लोग अपना अलग देश ले लेंगे, अलग ले लेंगे तो फिर दूसरा किसको वोट दीजिएगा, हमरे नहीं दीजिएगा वोट, है कि नहीं है। इसीलिए उन्होंने क्या किया, आया लोग बोला कि हमको पाकिस्तान कितना साल से बोल रहे हो पाकिस्तान दो, पाकिस्तान दो, नहीं देगा, तो अब हम अपने आप से डायरेक्ट एक्शन दिवस मनाएंगे। इसी को बोला गया प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस, डायरेक्ट डायरेक्ट मतलब डायरेक्ट एक्शन दिवस, है ना, एक्शन डे, ठीक है। मतलब क्या किया अब उन्होंने क्या किया कि अब हम लोग डायरेक्ट, अब हम अपने मन से आज़ादी ले लेंगे, मतलब पाकिस्तान अलग कर लेंगे लोग, चाहे तुम दो चाहे न दो। उसमें भयानक मारधाड़ हुई, इतनी भयानक मारधाड़ हुई कि मैंने कहा जाता है कि जितना अंग्रेज टॉर्चर नहीं किया था लोग उतना ही तो देश बंटवारा में लोगों को मारा गया, ठीक है। बहुत ज़बरदस्त मार हुआ था वो तो बंगाल साइड में तो लहू लुहान कर दिया गया था, हिंदू मुस्लिम आपस में इतनी खतरनाक तरीके से लड़े हुए थे कि पूरे खून खून भर गए थे। और उस समय गांधी जी वहाँ पे पहुँचते हैं और पहुँच के अकेले खड़ा होकर सारे लोग को समझाते हैं। उस समय जो था अंग्रेज बोला था कि वन मैन आर्मी गांधी जी को बोला था, ठीक है, कि अकेला एक आदमी जो है पूरे आर्मी पर भारी पड़ गया, पूरे ये दंगाइयों पर भारी पड़ गया और ये पूरे दंगाइयों को समटा सलटा दिया, जो कि पूरी आर्मी नहीं कर पाई, ये अकेले जगह खड़ा होकर सलटा दिया, ठीक है। गांधी जी को उस समय वैल्यू थी, बहुत ज़्यादा वर्चस्व था। और क्या था, नीचे देखेंगे तो यहाँ आएंगे, अब डायरेक्ट एक्शन दिवस के तहत तो अंग्रेज पाकिस्तान अलग ही हो गया, भारत अलग ही हो गया, सिंपल बात है। और आज रो रहा है पाकिस्तान बैठ के, है ना, अलग नहीं इसमें रहता तो अच्छा खासा मिलता, खाने के लिए तो कम से कम मिलता ना। अब उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में घाना स्वतंत्र, घाना में स्वतंत्रता पाने के लिए उप सहारा घाना स्वतंत्रता पाने वाला उप सहारा अफ्रीका का पहला देश है। यानी उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में घाना जो जगह है वो स्वतंत्र हो गया, पहला अफ्रीका का देश था जो स्वतंत्र हुआ उन्नीस सौ सत्तावन में, याद रखिएगा। पहले पहले उसे गोल्ड कोस्ट के नाम से जाना जाता था। तो याद रखिए घाना जो घाना देश का नाम है, याद रखिएगा ना, घाना देश का नाम है जो अफ्रीका का देश है, और ये पहली सबसे पहले अफ्रीका में यही देश स्वतंत्र हुआ उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में। पहले इसका नाम था गोल्ड कोस्ट, क्या नाम था भैया? गोल्ड कोस्ट। स्वतंत्रता आंदोलन के नेतृत्व में कुआमे नियो नकरूमा के कन्वेंशन पुलिस पीपुल पार्टी की कर रही थी। तो स्वतंत्रता आंदोलन कौन कर रहा था? तो याद रखिएगा नकरूमा की कन्वेंशन पार्टी, नकरूमा की कन्वेंशन पीपुल्स पार्टी कर रही थी, ठीक है। उसके बाद ये स्वतंत्रता हड़ताल और बहिष्कार जन आंदोलन के रास्ते इन्होंने क्या किया, स्वतंत्रता की घोषणा की। बस वही चीज़ें दी गई और कुछ नहीं है। तो सिंपल यही दिया है, क्वेश्चन पूछ दे कि अफ्रीका का कौन सा देश था जो सबसे पहले स्वतंत्रता प्राप्त की उन्नीस सौ सत्तावन में, तो कौन था? घाना था, जिसका पहले नाम था इसका गोल्ड कोस्ट था, ठीक है। आ जाते हैं नीचे, अभी वर्तमान में इसका नाम है क्या? घाना नाम है। फाइनली चैप्टर हो गया कंप्लीट। चैप्टर था काफ़ी ज़्यादा बड़ा, इसीलिए इसको मैं चाहा कि डिटेल से पढ़ाऊँ, इसीलिए सिर्फ इसमें NCERT को नोट किया गया। इससे क्वेश्चन खूब आता है, इसीलिए मैं इसको छोड़ दिया हूँ यहीं पर, ए, मतलब इसको कंप्लीट करा के SCERT अब नहीं चला चला रहा हूँ, उसमें NCERT को जो है नेक्स्ट वीडियो में अपलोड किया जाएगा। कैसा लगा क्लास आप जरूर बताइएगा। फिर किसी दूसरे क्लास में मिलेंगे, तब तक बहुत बहुत धन्यवाद। और क्लास मज़ेदार लगा होगा तो कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा। फिर किसी दूसरे क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय भारत।